जय हिंद एवरीवन, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है रैंकर्स के इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम बेसिकली पढ़ने वाले हैं magnetic effect of current in one shot. इस लेक्चर में मैं देखो वही चीज़ें कराने वाला हूं जो आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और हर साल उसी से क्वेश्चन फ्रेम होता है। देखो हर चैप्टर में अगर आप देखोगे तो कुछ गिने टॉपिक्स ही आपको मिलते हैं जहां से क्वेश्चन मिलते हैं और उन्हें एटलीस्ट हमें नहीं छोड़ना चाहिए। अगर पूरा का पूरा चैप्टर चलो आप नहीं पढ़ पा रहे हो, नहीं टाइम मिल रहा है, लेकिन एटलीस्ट आप की पॉइंट्स को अच्छे तरीके से समझ लो जो 100% आने ही वाले हैं। नहीं आएंगे डायरेक्ट फॉर्मेट में, लेकिन इनडायरेक्ट फॉर्मेट में कहीं ना कहीं यूज होते ही है। तो ये चैप्टर बहुत ही ईजी चैप्टर के अगर कैटेगरी में रखूँ पूरी, अगर मैं फिजिक्स में पूरी आउट ऑफ क्लास 10th में, तो सबसे ईजी चैप्टर है जिसमें आपको सिर्फ थ्योरी पार्ट को अच्छे तरीके से समझना है। बहुत न्यूमेरिकल पार्ट आपको इसमें कुछ है ही नहीं मिलने वाला। तो आपको बस चीज़ों को समझ लेना और एक बार समझ के प्रैक्टिस कर लेते हो तो फिर क्वेश्चंस कहीं बाहर तुम्हें रह ही नहीं जाएगा। तो फटाफट से थ्योरी को हम लोग कवर करते हैं और आगे बढ़ते हुए चलते हैं। सबसे पहले अगर हम इलेक्ट्रिक करंट की बात करें तो इलेक्ट्रिक करंट हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। इसके दो इफेक्ट हमने देखे थे। एक देखा था कि भाई हीटिंग इफेक्ट, अगर किसी वायर से करंट जा रहा है और उस वायर का रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है तो वो क्या प्रोड्यूस करता है, हीट को प्रोड्यूस करता है। ये बात हमने पिछले चैप्टर में बेसिकली पढ़ा हुआ था, ठीक है। लेकिन अगर हम इस चैप्टर की बात करते हैं तो इस चैप्टर में जो हमें पढ़ना है वो क्या है, मैग्नेटिक इफेक्ट। Magnetic effect, और ये बहुत एक्सपेरिमेंटली खोजा गया था, मतलब एक्सीडेंटली बोले जाए मैग्नेटिक इफेक्ट, ऐसा कुछ मोटो नहीं था इस इफेक्ट को खोजने के पीछे, जस्ट एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट था कि भाई वायर था, वायर के बगल में हैंस और क्रिश्चियन ओर्स्टेड साहब थे जिन्होंने क्या किया था, इसके बारे में बताया था कि कोई करंट कैरिंग वायर है, जैसे अगर कोई एक वायर है और इसमें अगर करंट जा रहा है तो ये अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रहा होगा, एक फील्ड क्रिएट कर रहा होगा, जिसमें ऐसे सब्सटेंस को अगर हम ले आए जो मैग्नेटिक सेंस को समझ सकते हैं, मैग्नेटिक बिहेवियर को समझ सकते हैं, तो वो उनके ऊपर कुछ ना कुछ इफेक्ट होगा। जैसे भाई अगर हम बीन बजाएं तो नागिन ही समझेगी, भैंस तो समझेगी नहीं। तो जो उस चीज़ को समझ पाए वो, जैसे जो मैग्नेटिक फील्ड को समझ पाए वो मैग्नेटिक मटेरियल्स हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर देखा कि भाई कंपास रखा गया था जो मैग्नेटिक फील्ड को सेंस कर सकता है, ये कंपास। तो जैसे ही ये करंट कैरिंग वायर के आसपास आ रहा था तो ये कुछ डिफ्लेक्शन को शो कर रहा था, मतलब कुछ डिफ्लेक्ट कर रहा था, और ये तभी डिफ्लेक्ट करता है जब वहाँ मैग्नेटिक फील्ड हो। ये हम पहले से जानते थे कि जब वहाँ मैग्नेटिक फील्ड होगा तभी ये डिफ्लेक्ट करेगा, अदरवाइज ये डिफ्लेक्ट नहीं करेगा। तो ये जैसे ही करंट कैरिंग वायर के पास आ रहा था तो उन्होंने दो काम किया, एक बार ऑन किया, एक बार ऑफ किया। जब ऑन कर रहे थे तो डिफ्लेक्शन मिल रहा था, जब ऑफ कर रहे थे तो डिफ्लेक्शन नहीं मिल रहा। तो वहाँ से एक्सीडेंटली ये चीज़ निकल के आ गई थी कि कोई भी करंट कैरिंग वायर होता है तो मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। तो इस चैप्टर की शुरुआत यहाँ से होती है और ये किसने किया था, तो हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड साहब ने किया था, ठीक है। अब इसके बारे में आप समझ सकते हैं कुछ पॉइंट्स अगर लिखने के लिए, इनके ऊपर भी चीज़ें आती हैं लिखने के लिए, आपने समझना है कि एक बार ऑन करेंगे ऑफ करेंगे तो क्या होगा, डिफ्लेक्शन गायब हो जाएगा, अगर रहेगा, स्ट्रेंथ वेरी करता है, तो ये कुछ पॉइंट्स आप उनके ऊपर लिख सकते हो। अब इसके बाद एम्पियर स्विमिंग रूल आ जाता है। स्विमिंग रूल क्या कहता है कि भाई अगर मान लीजिए आप स्विम कर रहे हैं, मान लीजिए आपका ये सर है, ठीक है, ये प्यारी प्यारी आंखें आपकी, ये माउथ है आपका, भाई ये आपकी बॉडी है, लीन बॉडी, ठीक है, और इधर आपके पैर है। तो अगर आप स्विम कर रहे हैं तो एक हाथ इधर होगा आपका, एक हाथ यहाँ होगा, ऐसा। और मैं अगर देखूं तो अगर मैं ऐसे स्विम कर रहा हूँ मान लो, तो मेरा ये क्या है, लेफ्ट हैंड, ये क्या है मेरा राइट हैंड।
तो अगर हमें डिफ्लेक्शन की बात करें तो मेरे ऊपर अगर यहाँ कंपास रखा गया है, मान लो इस तरीके से कंपास को रखा गया है, क्योंकि कंपास का ये नॉर्थ पोल है, उसमें दो पोल होगा, एक नॉर्थ एक साउथ, ये नॉर्थ है ये साउथ है। कंपास के दो पोल अपने पास है, ये नॉर्थ है एक। अगर मैं ऐसे अपने आप को तैरना चाह रहा हूँ, ऐसे अपने आप को डायरेक्शन में लेके आ रहा हूँ कि जो वायर में करंट जा रहा है वो मेरे पैर की तरफ से एंट्री ले रहा है और मेरे सर की तरफ से एग्जिट हो रहा है। जो एंट्री पॉइंट है वो क्या है, मेरे पैर हैं, जो एग्जिट पॉइंट है वो क्या है, मेरा सर। तो जो भी ये मेरे कंपास मैंने मेरे ऊपर रखा हुआ है, जो भी ये कंपास रखा है, इसका नॉर्थ पोल किधर डिफ्लेक्ट करेगा, तो इसका नॉर्थ पोल डिफ्लेक्ट करेगा टुवर्ड्स वेस्ट, सॉरी वेस्ट कह रहा हूँ, नो रूल याद आ रहा है, लेफ्ट हैंड की तरफ, लेफ्ट हैंड की तरफ डिफ्लेक्ट करेगा। कौन, नॉर्थ पोल। कौन करेगा, तो भाई नॉर्थ पोल जो होगा हमारा कंपास का, वो टुवर्ड्स जो क्या लेफ्ट हैंड जाएगा, तो ऑब्वियसली जो साउथ है वो किधर भाग के जाएगा, तो ये भाग के जाएगा राइट हैंड की तरफ, राइट हैंड की तरफ भाग के जाएगा। तो बस ये एक डायरेक्शन है कि भाई कंपास, चलो वायर के आसपास आने से कंपास में डिफ्लेक्शन तो आ रहा है, नो डाउट अच्छी चीज़ है, डिफ्लेक्शन आना भी चाहिए, लेकिन वो जो डिफ्लेक्शन आ रहा है उसके डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन क्या होगी, वो डायरेक्शन निकालने के लिए हम एम्पियर स्विमिंग रूल का यूज़ करते हैं। अब वायर किधर भी हो, मैं बोल रहा हूँ कि अगर एक मैं वायर ले रहा हूँ, ये वायर ऊपर की तरफ जा रहा है, तो मैं अपना सर यहाँ रख लूँ, बॉडी यहाँ रखूँ, पैर यहाँ रख लूँ, तो भाई करंट कहाँ से एंट्री ले रहा है, पैर से, और निकल कहाँ रहा है, सर से। तो ये होगा मेरा लेफ्ट हैंड, ये होगा मेरा राइट हैंड। तो अगर यहाँ पर कंपास रखूँगा तो कंपास का जो नॉर्थ पोल होगा वो इधर जाएगा, जो साउथ पोल होगा वो इधर भाग के जाएगा। बस इतना आपने समझना, ठीक है। अब स्टेटमेंट यहाँ पर लिखी हुई, स्टेटमेंट अच्छे तरीके से आप एक बार पढ़ लीजिए। तो अगर मान लीजिए कोई एक मैग्नेट है, मान लीजिए कोई एक मैग्नेट है, मान लेता हूँ ये मैग्नेट है, आपको पता होगा कि हर मैग्नेट के दो पोल होते हैं, एक नॉर्थ और साउथ, और हमेशा जब भी होगा तो बाई पोल होगा, मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करता है, कोई भी मैग्नेट बाईपोलर ही होता है, मतलब उसके दो पोल्स होंगे। अब इसको कितने भी पार्ट में तोड़ दो, ये दो पोल्स में ही अपने आप को अरेंज कर ले। तो अगर इनकी बात करें तो ये अपने पास एक रीजन, आसपास एक रीजन क्रिएट कर रहे होंगे, एक रीजन अपने आसपास एक रीजन क्रिएट कर रहे होंगे, एक एरिया ये रीजन क्रिएट कर रहे होंगे, जिस रीजन में कोई भी दूसरा अगर मैग्नेटिक मटेरियल आता है, इस पूरे के पूरे रीजन में कोई भी एक दूसरा अगर मैग्नेटिक मटेरियल आएगा, तो ये क्या करेंगे, उसके ऊपर फोर्स लगाएंगे। ये क्या करेंगे दोस्त, उनके ऊपर फोर्स लगेगा, और ये फोर्स लगाएगा कौन, तो ये लगा रहे होंगे, ये मैग्नेट लगा। और इसी रीजन को हम बोलते हैं मैग्नेटिक फील्ड, जिस रीजन में कोई भी मैग्नेट दूसरे मैग्नेट के ऊपर फोर्स लगा सकता है। जैसे हम चार्ज के केस में इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करते हैं, जैसे भाई एक अगर आप पॉलिटिशियन को समझो तो पॉलिटिशियन का एक एरिया होता है, उसमें अगर दूसरी पार्टी का कोई नेता है तो उसको तुरंत अपोज करेगा, भाई यहाँ आप प्रचार नहीं कर सकते, यहाँ मेरा जलवा चलता है। तो वैसे अगर कोई मैग्नेट है तो वो अपने आसपास एक एरिया क्रिएट करके रखता है, जिस एरिया में कोई दूसरा अगर मैग्नेटिक मटेरियल आएगा तो उसके ऊपर फोर्स लगा सकता है, उसके पास कैपेबिलिटी है। तो वही रीजन जिसमें वो फोर्स लगा सकता है किसी दूसरे मैग्नेटिक मटेरियल के ऊपर, वो रीजन को हम मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। क्लियर है? चलिए, और इसकी अगर हम ये कैसी क्वांटिटी है तो it is a vector quantity, मतलब depends on direction, depends direction, direction पर डिपेंड करती है भाई, है ना, इसलिए इसको वेक्टर क्वांटिटी कहते हैं। और दूसरी इसकी जो एसआई यूनिट होती है, वैसे हमें मेजर नहीं करना, बट आप जान जाइए कि निकोला टेस्ला आपने नाम सुना होगा, तो उनके नाम पर टेस्ला। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अब कुछ मैग्नेटिक मटेरियल्स को जान जाते हैं जो मैग्नेटिक फील्ड को सेंस कर सकते हैं। Can sense magnetic field या मैग्नेटिक बिहेवियर, मैग्नेटिक फील्ड, जो मैग्नेटिक फील्ड को सेंस कर सकते हैं। वैसे तो अलग अलग तरीके के होते हैं, फेरोमैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक, अलग अलग तरीके के होते हैं, बट हमें यहाँ उतना नहीं समझना, हमें सिर्फ फेरोमैग्नेटिक की बात करनी है, जो अपने आप को अरेंज कर लेते हैं, मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करते हैं। उनको याद करने का सिंपल तरीका है, I can see nickel, I मतलब भाई iron, iron Fe, C for cobalt, iron, cobalt, और ये क्या भैया स्टील, और ये क्या अपने पास निकल। तो ये चार ऐसे अपने पास एलिमेंट्स हैं जिनको हम एज अ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स भी कह सकते हैं। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल जो अपने आप को मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट करें, जो मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट, जो सेंस कर सकते हैं उस चीज। ठीक है, चलिए अब magnetic field lines की बात करते हैं। मैं बोलूँ अगर सिंपल सी एक बात बोलूँ ना, Graphical representation of magnetic field. अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड जो हमने अभी कुछ देर पहले बात करी थी भाई एक रीजन वो बना के रखेगा, उस रीजन को हम अगर ग्राफिकली आपको दिखाने का तरीका बताऊं तो वही है magnetic field lines, और ये इमेजिनरी लाइंस है। ठीक है, और अगर हम इनकी, हमें एक एक्सपेरिमेंट अगर एक्टिविटी के थ्रू जानना हो कि एक्चुअली में ये कैसी बनती है, तो हम ये चीज़ परफॉर्म कर सकते हैं घर पे भी। एक मैग्नेट ले लीजिए, उसके ऊपर एक प्लेन वाइट पेपर रख लो या कैसा भी पेपर रख लो, थिन पेपर रखना। अब उसके ऊपर फेरोमैग्नेटिक मटेरियल कोई भी ले लो, उसको स्प्रिंकल कर दो, बहुत छोटे छोटे उनके टुकड़े ले लो, उसके ऊपर स्प्रिंकल कर दो, तो वो अरेंज ही इस तरीके से होंगे, क्योंकि जहाँ जहाँ मैग्नेटिक फील्ड उनको मिलेगी और जिस पैटर्न की मिलेगी उस पैटर्न के अकॉर्डिंग वो अपने आप को अरेंज कर लेंगे। अब जैसा भी पैटर्न मिलेगा उस पैटर्न के अकॉर्डिंग अपने आप को वो अरेंज करेंगे और हमें एक बहुत ही clear cut magnetic field lines देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो अगर यहाँ हम देखें तो ये क्या है, representation of graphical representation of magnetic field line, magnetic representation using magnetic field lines, it is visual tools used to visualize the direction and the strength of the magnetic field. ठीक, अब कुछ प्रॉपर्टीज हम देख लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की। सबसे पहले the tangent drawn to the magnetic field lines give the direction of the magnetic field. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस चीज़ को हम आगे बहुत जगह यूज होगा। जैसे अगर टेंजेंट का मतलब किसी भी कर्व, कोई भी एक कर्व है, अगर कर्व से टेंजेंट का क्या मतलब, देखो ध्यान से, अरे भाई तुम भी आज ही आओगे क्या, दीजिए यार। टेंजेंट का मतलब टचेस at one point, line which touches at one point to any curve। कोई एक कर्व है, उसकी ऐसी उस पर एक लाइन खींचो उस कर्व से टच करती हुई, जो सिर्फ उस कर्व को एक पॉइंट पर टच करती है। जैसे मान लो अगर मैं बोल रहा हूँ कि हमारी magnetic field lines ऐसी कुछ जा रही है, तो मुझे किसी इस पॉइंट पर आप, मैंने बोला कि ये पॉइंट ए है, यहाँ पर मुझे आप ऐसा करिए ना कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताइए। तो हमने देखा कि भाई यहाँ टेंजेंट खींचूंगा, जो भी टेंजेंट की डायरेक्शन होगी वही मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी इस पॉइंट पर। तो मैं टेंजेंट अगर खींचूँ तो ये मैंने खींचा, टेंजेंट ये निकला, तो सिर्फ आप देखेंगे ये लाइन सिर्फ इसको एक जगह टच करती हुई जा रही है इस पॉइंट। तो जो मैग्नेटिक फील्ड जिसको हम बी से डिनोट करते हैं उसकी डायरेक्शन क्या होगी इस पॉइंट पर, ये होगी, ये होगी। तो अगर किसी भी कर्व पर ये अगर magnetic field lines जा रही है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर, मान लो मैं यहाँ पूछ देता हूँ, यहाँ पूछ देता हूँ कि यहाँ क्या होगी डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, तो मैंने बोला यहाँ टेंजेंट खींचता हूँ, तो यहाँ टेंजेंट खींचूंगा तो इधर magnetic field lines, क्योंकि डायरेक्शन बदल रही है, डायरेक्शन बदल रही है। अगर मान लो मैं यहाँ पूछ देता हूँ आपसे, अगर मैं यहाँ पर पूछ देता हूँ भाई चलो ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है, यहाँ अगर मैं पूछ देता हूँ मैग्नेटिक फील्ड, तब आप क्या करेंगे, मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ टेंजेंट खींच दूंगा, ऐसी लाइन खींचूंगा जो उस कर्व को एक पॉइंट पर टच करती हुई जाए। magnetic field lines की डायरेक्शन कहाँ होगी, ये डायरेक्शन होगी उसकी, ये वाली डायरेक्शन होगी, इस केस में इधर होगी, इस केस में इधर होगी। तो आप देख पा रहे हैं कि हर एक पॉइंट पर डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। तो अगर किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर हमें डायरेक्शन चाहिए तो what we have to do, हमें जस्ट टेंजेंट खींचना उस पर्टिकुलर पॉइंट पर, एक ऐसी लाइन जो उसी पॉइंट को टच करती हुई जा रही हो और किसी पॉइंट को टच करती हुई ना जा रही हो। ठीक है, चलिए अब अगले पॉइंट की बात करते हैं भाई। अगला पॉइंट क्या अपने पास, the closeness और डेंसिटी। The closeness ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। The closeness और density of field lines is directly proportional to the strength of magnetic field. अगर हम उस चीज़ को थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं, अगर इस चीज़ को हम लोग थोड़ा सा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं तो समझा देता हूँ। ठीक है, देखो अगर मैं बोल रहा हूँ कि closeness of magnetic field lines is directly proportional to strength of magnetic field। इस चीज़ को दिमाग में रखिए कि भाई जितना पास पास होंगी magnetic field lines, मान लो ऐसी कुछ बहुत पास पास मैंने बनाई, ये magnetic field lines है बहुत पास पास, ये कोई पॉइंट है ए, ठीक ए, और मैंने यहाँ पर कुछ बनाया यहाँ पर, और ये पॉइंट है बी, ठीक, ये पॉइंट है बी। तो मैं बोल रहा हूँ कि स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कहाँ ज़्यादा होगी, स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड किस पॉइंट पर ज़्यादा होगी, strength of magnetic field किस पॉइंट पर ज़्यादा होगी, ए पर कि बी पर? हमने देखा कि भाई closeness of magnetic field lines is directly proportional to strength of magnetic field, कि जितना ज़्यादा क्लोज होगा उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ होगा। तो क्लोज कहाँ कहाँ है भाई, अगर हम देखें तो ये क्या है, बहुत क्लोज है, बहुत क्लोज है, जबकि ये क्या है, बहुत दूर दूर है। तो जहाँ दूर है वहाँ स्ट्रेंथ कम होगी, जहाँ क्लोजनेस ज़्यादा है, ज़्यादा क्लोज क्लोज है वहाँ की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी। मैं बोलूँगा कि ए पर मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा होगा किससे, बी से। ए पर ज़्यादा होगा किससे, बी से। तो हमें क्लोजनेस के अकॉर्डिंग अगर देखें तो ये वाली कहानी आती है। Magnetic field lines appears to emerge and start from the north pole and merge to the south pole. अगर हम किसी भी एक पर्टिकुलर मैग्नेट की बात करते हैं, let suppose अगर एक अपने पास कोई भी मैग्नेट है, ये मान लेते हैं कि नॉर्थ पोल ये साउथ पोल, तो जो इससे magnetic field lines निकलेंगी वो हमेशा बाहर की तरफ निकलेंगी ऐसे, और ये कैसे निकलेगी, कहाँ से, नॉर्थ पोल से, और जो टर्मिनेट हो रही होगी वो टर्मिनेट कहाँ हो रही होगी, साउथ पोल पर। टर्मिनेट नॉर्थ से निकलेगी, नॉर्थ से निकलेगी और टर्मिनेट कहाँ होगी, तो टर्मिनेट होगी साउथ पर। टर्मिनेट कहाँ होगी, ये कहानी कि magnetic field lines हमेशा नॉर्थ पोल से निकलती है और टर्मिनेट कहाँ होगी, और टर्मिनेट आके। चलिए यहाँ पर ये वाली भी क्वालिटी हो गई क्लियर। अब इसकी बात करते हैं, अगले पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है भाई। चलिए, inside the magnet the direction of magnetic field lines is from the south pole to north pole. अगर हम इनसाइड मैग्नेट की बात करते हैं तो यहाँ से देखिए फील्ड लाइंस एंट्री ले रही है और कहाँ पर आ रही है, नॉर्थ पोल। इनसाइड उल्टा है। अगर हम आउटसाइड की बात करते हैं, आउटसाइड मैग्नेट क्या होगा, नॉर्थ टू साउथ होगा, जबकि इनसाइड मैग्नेट जब भी आप बात करेंगे तो इनसाइड जो मैग्नेट होगा साउथ टू क्या होगा, तो नॉर्थ होगा, जस्ट अपोजिट हो जाएगा। और देख के भी अगर आपको एक बार मैग्नेट बनाएंगे तो आपको देख के भी आइडिया लग जाएगा कि भाई बाहर तो चलिए नॉर्थ टू साउथ जा रहा है, बट इनसाइड मैग्नेट आप देख के समझेंगे कि south to north field lines, just opposite. Outside कहानी दूसरी है, इनसाइड कहानी उसकी दूसरी, ठीक है, दोनों सिमिलर रही हैं। अब आगे बात करिए, ये भी हो गई बात। Magnetic field lines never intersect each other. देखिए अब अगर मैं यहाँ पर बोलता हूँ कि मान लो दो magnetic field lines एक दूसरे को कट कर रही हैं, मैंने बोला एक इधर जा रही है ये magnetic field lines, एक magnetic field lines इधर जा रही है, मान लो इस पॉइंट पर इन दोनों ने एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर लिया, ठीक, मान लेते हैं। तो मैं बोलूँगा कि direction of magnetic field lines इस ए पॉइंट पर बताइए। आप क्या कहेंगे, भैया हमें तो आपने बताया कि टेंजेंट खींचो, तो मैं इस वाली फील्ड लाइन की अगर खींचूंगा तो ये होगा टेंजेंट, तो ये होगा मान लो कि B1 पहला मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन आया। अगर इस वाले के लिए खींचूँ तो मैं ये खींचूँ तो ये आ गया B2, B2, ये इस पॉइंट के लिए आ गया, इस पॉइंट के लिए आ गया। देखो ये अपना हमने दोनों खींचा, एक इस लाइन के लिए खींचा, इस वाले के लिए ये वन लाइन था, ये वाला टू लाइन था, तो टू वाले के लिए अगर हम देखें यहाँ पर ध्यान से तो हमें मिल रहा है कि सिंगल पॉइंट For single point two directions of magnetic field मिल रहा है, जो कि पॉसिबल नहीं है। अगर मैं यहाँ पर कंपास को रखूँ तो कंपास भाई जिधर मैग्नेटिक फील्ड की जैसी डायरेक्शन होगी उस फॉर्मेट में अपने आप को अरेंज करेगा। मैग्नेटिक फील्ड जिस जैसी भी तरीके की होगी कंपास अपने आप को ऐसे अरेंज करेगा। तो मैं यहाँ अगर रख रहा हूँ सिंगल पॉइंट पर दो डायरेक्शन, तो क्या एक साथ दो डायरेक्शन मैग्नेटिक कंपास हमारा दिखा पाएगा? नहीं। तो इसीलिए ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि कभी भी दो फील्ड लाइन्स एक दूसरे को कट नहीं करती हैं। जब भी जा रही होगी या तो दूर जा रही होगी या तो पैरेलल जा रही होगी या फिर कुछ भी होगा, लेकिन एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रही होगी। नेवर कट्स ईच अदर, कभी एक दूसरे को कट नहीं कर रही होगी। क्यों नहीं कट कर रही होगी? ड्यू टू डायरेक्शन, क्योंकि एक पॉइंट पर दो डायरेक्शन is not possible. Clear है? चलिए आगे देखते हैं। ये वाला भी पॉइंट चलिए हमारा अच्छे तरीके से हो गया। Magnetic field lines forms close loop, और इस चीज़ का अगर एग्जांपल दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए एक क्लोज लूप बन रहा है, मतलब जहाँ से चल रहा हूँ घूम फिर के मैं वहीं पर आ जा रहा हूँ, ये क्लोज लूप बन रहा है, जहाँ से चल रहा हूँ वहीं पर घूम फिर के आ जा रहा हूँ, तो एक क्लोज लूप बनाती है magnetic field lines, close loop का फॉर्मेशन करती है। मैग्नेट की बात करते हैं। मैग्नेट is a material जो कि किससे बना हो सकता है? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से मिलकर बना हो सकता है, जो अपने आसपास क्या क्रिएट करता है? मैग्नेटिक फील्ड को क्रिएट करता है। मैग्नेट क्या है? एक ऐसा मटेरियल जो फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस से मिला के बना हुआ हो, जिसकी टेंडेंसी कि वो अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा ताकि अदर मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेटिक सब्सटेंसेस को अट्रैक्ट और रिपेल कर सके। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम देखें तो इसको बोलते हैं हॉर्स शू मैग्नेट। हॉर्स का भाई जो जूता है वो वाला मैग्नेट को कहते हैं बार मैग्नेट। को क्या कहते हैं? बार मैग्नेट। बार की तरह दिख रहा है ना, बार मैग्नेट। तो अकॉर्डिंग टू the looks हमने नाम यहाँ पर रखा हुआ। तो अगर देखेंगे तो कोई भी मैग्नेट आपको यहाँ पर दो चीज़ें मिल रही होंगी, एक नॉर्थ पोल मिल रहा है, एक उसका साउथ पोल। यहाँ पर भी एक नॉर्थ पोल मिला, एक साउथ पोल। तो कभी भी कोई भी मैग्नेट होगा ना वो हमेशा बाईपोलर होगा। क्या होगा? बाईपोलर, मतलब उसके दो पोल होंगे, दो पोल, एक होगा नॉर्थ होगा साउथ। कभी भी मोनोपोल नहीं हो सकता, नो मोनोपोल, कभी वो एक पोल के साथ एग्जिस्ट नहीं होता, नो मोनोपोल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेट की बात करते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ मैग्नेट फटाफट से। Every magnet has two pole, north and south. Like poles repel each other, north and north दूसरे को रिपेल करते हैं, नॉर्थ और साउथ अगर हो एक दूसरे को तो अट्रैक्ट करते हैं, दूसरे को अट्रैक्ट। ठीक, अपोजिट पोल्स होंगे तो अट्रैक्ट करेंगे, अदरवाइज रिपेल करेंगे। Unlike poles attract each other. A freely suspended bar magnet aligns itself in north to south direction with north pole toward the north direction. जो नॉर्थ पोल होगा वो नॉर्थ के डायरेक्शन में, साउथ पोल होगा साउथ के डायरेक्शन।
अब बार मैग्नेट की बात करिए। Bar magnet is a magnet that is rectangular in shape, has two pole north and south. The magnetic field of bar magnet is maximum at its pole. जो इसकी पोल है, ये इसका जो पोल, यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये बराबर होंगे और मैक्सिमम होंगे उसके पोल पर, उसके एंड्स पर। पोल और एंड जो उसके एंड होंगे, एंड्स पर, वहाँ मैक्सिमम होगा। ठीक, नॉर्थ पोल जहाँ एंड होगा और साउथ पोल कहाँ होगा, at its centre and minimum at its centre, centre पर क्या होगा, मिनिमम होगा। Bar magnet are made up of iron, iron से मिलकर एक फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस, कोबाल्ट और any other ferromagnetic materials which shows magnetic properties. जो ये बनते हैं बार मैग्नेट, ये किससे बनते हैं, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से ही बनते हैं, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल से ही मिलके बने होते हैं। और इन्हीं के टेंडेंसी इनके पास होती है कि हमेशा क्या प्रोड्यूस करेंगे, प्रोड्यूसेस मैग्नेटिक फील्ड। ये अपने आसपास क्या प्रोड्यूस करेंगे, तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेंगे। ठीक है, तो अगर हम ब्रेकिंग ऑफ बार मैग्नेट को समझते हैं तो जब भी मान लो आपके बार मैग्नेट है, इसके पास दो पोल होगा, एक नॉर्थ एक साउथ, आपने बीच में से यहाँ से इसको तोड़ दिया। तोड़ने के बाद ऐसा नहीं कि ये वाला पूरा एंड नॉर्थ बन जाएगा, ये वाला पूरा साउथ, नहीं, ये नॉर्थ था तो यहाँ साउथ क्रिएट हो जाएगा, ये साउथ था तो यहाँ नॉर्थ क्रिएट हो जाएगा। देखो यहाँ नॉर्थ क्रिएट हो गया, ये साउथ क्रिएट हो गया। अब अगर अलग अलग आप बनाओगे, ये वाला पोल साउथ की तरह काम करेगा इस तरीके से, ये वाला साउथ था, ये नॉर्थ की तरह काम करेगा। तो हमेशा जब भी देखोगे ये एक दूसरे को बाईपोल मैग्नेट बनाते हैं, बाईपोलर होते हैं, बाईपोल के साथ एग्जिस्ट करेंगे, दो पोल के साथ एग्जिस्ट। आप जितनी बार भी तोड़ोगे वो हमेशा अपने आप को रीअरेंज करेंगे और दो फॉर्मेट में आ जाएंगे। अगर magnetic field lines हमें बनानी हो तो ये स्ट्रॉन्गेस्ट एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आ भी सकता है। हम इस चीज़ को देखते हैं। यहाँ पर हमने देखा इस तरीके का बार मैग्नेट, ये नॉर्थ पोल, ये साउथ, ठीक। तो magnetic field lines यहाँ से निकलेगी और टर्मिनेट कहाँ पर होगी, यहाँ पर, यहाँ से निकली, यहाँ पर टर्मिनेट हुई, इधर ये डायरेक्शन, यहाँ से निकली, क्लोज लूप बनाती है, क्लोज लूप बनाइए, क्लोज लूप बनाइए। हमें एक एक देखो बहुत सारे पैटर्न्स के फील्ड लाइंस निकल रहे होंगे, लेकिन हमें दिखाना कितना है, बस दो चार फील्ड लाइंस दिखा दीजिए। एक यहाँ दिखा दीजिए कि इनफाइनाइटली रेडियस वाली फील्ड लाइंस निकल रही हैं, ठीक, और यहाँ एक स्ट्रेट दिखा दीजिए इस तरीके। ये निकल कहाँ से रही है, नॉर्थ से। फिर यहाँ पर दिखा दो कि आ कहाँ से रही, इनफाइनाइटली रेडियस वाली आ रही है, यहाँ से कहाँ इनफाइनाइटली रेडियस वाली आ रही है, ये भी इनफाइनाइटली रेडियस वाले। तो जितनी फील्ड लाइंस यहाँ से ओरिजिनेट करा रहे हैं आप, उतनी ही फील्ड लाइंस वहाँ से टर्मिनेट कराइए। तो अगर मैं मैक्सिमम पॉइंट पूछूं जहाँ पर स्ट्रेंथ मैक्सिमम होगी तो वो कौन सा पॉइंट होगा, उसका पोल। यहाँ अगर ये पॉइंट ए है और एक पॉइंट मैंने बी यहाँ पर सेलेक्ट किया, मैग्नेटिक फील्ड कहाँ ज़्यादा होगा, आपको क्लोजनेस देख के कहाँ लग रही है, ए पर। तो मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी जो होगी वो ए पर ज़्यादा होगी, किससे, बी से, क्योंकि closeness is directly proportional to strength of the magnetic field. ठीक है, बनाने को आप बहुत सारे और भी magnetic field lines में यहाँ पर ड्रॉ कर सकता हूँ और भी बना सकता हूँ, लेकिन हमें सिर्फ दो चार पैटर्न्स दिखा देने, बस यही जनरल मेथड, यही पैटर्न्स का फॉर्मेट बनता है। इसी तरीके से मैं और भी बना सकता हूँ, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये बार मैग्नेट। और अगर हम इनसाइड की बात करें तो इनसाइड कहानी बदल जाती है, इनसाइड कहानी वैसी नहीं रहती, इनसाइड कहानी ऐसी चलती।
इनसाइड कहानी ऐसी चलती, साइड कहानी ऐसी चलती, साइड कहानी ऐसी चलती, साइड कहानी, ठीक, अंदर की कहानी दूसरी, बाहर की कहानी दूसरी। अब देखो इसका एक्सपेरिमेंट अगर हम देखें, एक्सपेरिमेंट, ये एक्सपेरिमेंट हम घर पर कर सकते हैं कि पहले एक मैग्नेट को प्लेस करिए, फिर उसके ऊपर एक वाइट कलर का पेपर डालिए, फिर उसके ऊपर आयरन के नेल्स को, आयरन नेल्स को ड्रॉप कर दीजिए। तो ये देखेंगे कि जो आयरन नेल्स हैं अपने आप को अरेंज कर लेंगे एक ऐसे स्ट्रक्चर में जो magnetic field lines का स्ट्रक्चर होगा, arrange in form of magnetic field lines, उसके फॉर्मेट में खुद को अरेंज कर लेंगे, ठीक, वहां दिख रहा होगा आपको इस तरीके। चलिए अब हम बात करते हैं भाई magnetic field lines due to current carrying wire. देखो हम ये पूरा का पूरा चैप्टर किसी बारे में पढ़ रहे हैं, करंट के इफेक्ट जो क्या प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस। It means अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि कोई करंट कैरिंग वायर है तो ये करंट इसमें जा रहा है, तो नो डाउट ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा होगा। ये किस तरीके का प्रोड्यूस करेगा, इसके लिए हमें क्या ड्रॉ करनी पड़ेगी, हमें ड्रॉ करना पड़ेगा magnetic field lines. कि जो ये मैग्नेटिक फील्ड अपने आसपास प्रोड्यूस कर रहा है, ये तो चलो ओर्स्टेड साहब ने बता दिया, लेकिन उसका फॉर्मेट क्या होगा, शेप क्या होगा, कैसा दिख रहा होगा, उसके लिए हम छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं कि एक वायर है, इसमें एक कार्डबोर्ड इस तरीके से लगाइए, एक कार्डबोर्ड लगा लीजिए, यहाँ पर कार्डबोर्ड लगा लो, ठीक, हमने एक कार्डबोर्ड लगाया और उस कार्डबोर्ड के बीचों बीच से एक वायर को निकाला। अब इस कार्डबोर्ड पर हम क्या कर रहे हैं, तो इस कार्डबोर्ड पर हम फिर से जो मैंने काम किया था अभी कुछ देर पहले, ऐसा वही सब्सटेंस डालें जो उस चीज़ को सेंस कर सकता है। आयरन नेल्स को डाला, आयरन नेल्स डालते ही ये अपने आप में एक अपने जो आयरन नेल्स थे इन्होंने अपने आप को सर्कुलर फॉर्मेट में अरेंज कर लिया। सर्कुलर फॉर्मेट में क्या, तो हमने देखा कि कोई करंट कैरिंग वायर है तो उसकी जो magnetic field lines होती हैं, जो magnetic field lines होती हैं वो कैसी होती हैं, सर्कुलर होती हैं, सर्कुलर एंड कॉइनसेंट्रिक होती हैं। कॉइनसेंट्रिक मतलब सबका जो सेंटर होगा ना वो खुद वो वायर ही होगा, जो उनका सेंटर, ये वायर क्या होगा, एज अ सेंटर बिहेव कर रहा है। वायर किस तरह बिहेव कर रहा होगा, सेंटर की तरह। और जो ये magnetic field lines है वो कॉइनसेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्मेट में अरेंज हो रही होगी, सर्कुलर फॉर्मेट में। मतलब अगर हम ये वायर है अपना, ये वायर है, ये करंट ऐसे इनसाइड बोर्ड, तो अगर इसके आसपास हम मैग्नेटिक कंपास को भी लेके जा रहे हैं तो इनकी अरेंजमेंट हम देख सकते हैं। अरेंजमेंट जो है, ये अरेंजमेंट आप देख सकते हैं कि अरेंजमेंट कैसी आपको दिख रही है, तो अरेंजमेंट सर्कुलर दिख रही है। तो जो magnetic field lines यहाँ पर क्रिएट हो रही है, जो magnetic field lines बन रही हैं वो कैसी बन रही है, तो वो सर्कुलर इन शेप बन रही हैं और ये सारी की सारी कॉइनसेंट्रिक है, जो कि ये क्या अपना वायर है, ये क्या है वायर, ये वायर, तो वो वायर अपना सेंटर की तरह बिहेव कर, ठीक। और ये एग्जाम्पल के तौर पर उधर कुछ एक्सपेरिमेंट है उसको हम देख सकते हैं। अब मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू, अब देखो हमें एक बात और समझनी है, ये अगर वायर है, ठीक, तो ये अपने आसपास क्या कर रहा होगा, कॉइनसेंट्रिक सर्कल्स को बना रहा होगा, कॉइनसेंट्रिक सर्कल्स को ऐसे ऐसे बना रहा होगा, कॉइनसेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्मेट में ऐसे ऐसे बना रहा होगा, ठीक, बना रहा होगा।
ये ऐसे। लेकिन ये जो सर्कल है इनकी डायरेक्शन के ऊपर हम अभी कोई चर्चा नहीं, इनकी डायरेक्शन के ऊपर कोई भी चर्चा हमने अभी किया कि भाई डायरेक्शन क्या होगा इनका, किधर की तरफ। तो उस डायरेक्शन के लिए हमें जो रूल पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, Maxwell right hand thumb rule. देखो हम जो ये नियम पढ़ रहे हैं किसके लिए पढ़ रहे हैं, for direction of magnetic field lines. ये क्लियर होना चाहिए कि हम रूल किस लिए पढ़ रहे हैं, magnetic field lines के लिए पढ़ रहे हैं हम। Magnetic field lines due to wire, current carrying wire, due to current carrying wire. जो करंट कैरिंग वायर है उसमें जो करंट है उसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है उसकी magnetic field lines की जो डायरेक्शन है उसको निकालने के लिए हम इस रूल का यूज करते हैं। और ये रूल क्या कहता है कि आप राइट हैंड लीजिए, अपना पोस्चर कुछ इस तरीके से रखिए, ये चार उंगली एक तरफ, ये थंब अकेला, ठीक। अब इस थंब को आपने क्या करना है, जिधर भी वायर की डायरेक्शन में करंट जा रहा होगा, जिधर भी करंट जा रहा होगा उधर की डायरेक्शन में प्लेस करिए, उधर की डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश करिए और फिर इसको कर्ल करिए, इसको क्या करिए, कर्ल करिए। तो जो ये रोटेशन हो रही है चार फिंगर्स की, जो ये रोटेशन हो रही है चार फिंगर्स की, जो ये रोटेशन हो रही है, यही रोटेशन की डायरेक्शन आपकी किसकी है, किसकी है, तो magnetic field lines की डायरेक्शन। जैसे अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो ये जो हम अगर देखें तो ये कैसी बन रही है, तो ये ऐसी बन रही है, बाहर की तरफ आ रही है, ये बाहर की तरफ आ रही है, कैसी आ रही है, तो बाहर की तरफ आ रही है। देखो ऐसे बाहर की तरफ आ रही है, करंट इधर जा रहा है, ये वायर में करंट किधर जा रहा है, इधर। हम इसको अगर कर्ल करें तो ये कहाँ आ रही है, बाहर की तरफ। तो इस तरीके से बाहर की तरफ ऐसे ऐसे फॉर्म हो रही होगी, magnetic field लाइन सर्कुलर बन रही होगी, बाहर वाली जो ऊपर से नीचे जा रही होगी। ठीक है, क्लियर है क्या? चलिए अब इस चीज़ को हम यहाँ देखें तो इस चीज़ को हम ड्रॉ भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखो, अगर हम, चलो यहाँ मैं ड्रॉ कर दे रहा हूँ बगल में, अगर ये करंट कैरिंग वायर है और हमने इसकी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स इस तरीके से बना रखे हैं, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स इस तरीके से बना रखे हैं, ये बना दिया मान लो, तो वायर कहाँ जा रहा है भाई, ऊपर। वायर में करंट कहाँ जा रहा है, ऊपर। तो मैं ऊपर थंब ले जाऊँ और इस डायरेक्शन में देखूँ तो बाहर की तरफ, ये वाला कहाँ आ रहा है, बाहर की तरफ। आप पहले लेफ्ट हैंड का बना लो, फिर राइट हैंड वाला जस्ट उसके हो जाएगा, ये अंदर की तरफ। देखो करंट जा रहा है ऊपर, करंट जा रहा है ऊपर, तो ये अगर हम ऐसे रखें और इसको कर्ल करें, कर्ल करें तो ये कहाँ आ रहा है, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ। तो ये वाला हिस्सा बाहर की तरफ, ये वाला हिस्सा अंदर की तरफ। चलो अब कुछ प्रैक्टिस करो, ये इसकी डायरेक्शन बताओ, इसकी डायरेक्शन और ड्रॉ करिए, आप खुद कॉपी पर ड्रॉ करिए। ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स तो बनेंगे ही बनेंगे, वायर स्ट्रेट वायर बना लो। अब मैं बोल रहा हूँ कि ये नीचे की तरफ जा रहा है, इधर वाला हिस्सा कहाँ जा रहा है, अंदर की तरफ, ये वाला हिस्सा जाएगा अंदर की तरफ, और ये अंदर की तरफ, तो ये वाला कहाँ जाएगा, बाहर की तरफ। बोलो, बस इतनी सी बात है। अगर ये करंट की डायरेक्शन अपनी ये है, it suppose this is the direction of current, तो ये हो जाएगा, ठीक। या फिर ऐसा कुछ केस है मान लो, अब बनाओ, अगर ये करंट की डायरेक्शन, अब इस केस में कैसी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे, मैं बोलूँगा फिर से मैं ऐसा ऐसा बनाता हूँ, बस हो गया, कट्स नहीं रहेंगे, कंटिन्यूअस क्लोज लूप बन, ठीक ऐसा। अब मैं मान लो डायरेक्शन की बात हो गई तो मैं बोलूँगा यहाँ ऊपर की तरफ जो है वो अंदर की तरफ जा रहा है, मतलब ये जो है ऊपर अंदर की तरफ, ये अगर ऊपर अंदर की तरफ तो अंदर इधर कहाँ आएगा, बस ये होगी डायरेक्शन, ये होगी डायरेक्शन, ठीक। ये क्या होगा, अंदर की तरफ, वो होगा बाहर की तरफ, बस। चलिए अब बात कर लेते हैं सर्कुलर लूप की। तो मान लो अगर मैं एक बहुत बड़ा सर्कल बनाता हूँ, तो बस इतना छोटा सा हिस्सा अगर मैं काटूँ, इतना छोटा सा हिस्सा, क्या एक स्ट्रेट वायर की तरह नहीं बिहेव करेगा? देखो क्या ये स्ट्रेट वायर है, क्या ये आपको स्ट्रेट वायर दिख रहा है? मतलब एक बहुत बड़े सर्कल का अगर छोटा सा हिस्सा तोड़ूँ तो एक स्ट्रेट वायर की तरह बिहेव करेगा। और अगर इसमें करंट जा रहा होगा तो इस वाले पार्ट की जो सर्कल बन रहा होगा वो ऐसा ऐसा बन रहा होगा, स्ट्रेट वायर का तो सर्कल ही बन रहा होगा ना, सर्कल ही बन रहा होगा। ऐसे अगर हमें सर्कुलर पार्ट का चाहिए तो सर्कुलर को देखें तो वो सर्कुलर बहुत छोटे छोटे स्ट्रेट वायर से मिलके बना होगा। तो सर्कुलर पार्ट है वो बहुत छोटे छोटे स्ट्रेट वायर से मिलके बना, बहुत छोटे छोटे। देखो मैंने बहुत छोटा सा हिस्सा अगर मैंने इसका काटा, बहुत छोटा सा हिस्सा अगर काटूँ तो क्या ये मुझे स्ट्रेट लाइन नहीं दिख रही है, स्ट्रेट वायर नहीं दिख रहा, बहुत छोटा सा हिस्सा अगर मैंने काटा तो ये स्ट्रेट वायर है भाई। अब बहुत सारे छोटे छोटे ऐसे ही स्ट्रेट वायर्स को मिला के ये पूरा का पूरा सर्कल बना होगा। मतलब जितनी भी magnetic field lines इसकी बनेंगी वो इस लाइन के अबाउट क्या होंगी, कॉन्सेंट्रिक होंगी। इधर का क्या होगा, इस लाइन के अबाउट कॉन्सेंट्रिक होगा, यहाँ का इस लाइन के अबाउट, इधर का इस लाइन के अबाउट, ऐसे कॉन्सेंट्रिक होगा। तो ऐसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स के फॉर्मेट में ही पूरी की पूरी magnetic field lines बनी होगी। और इस चीज़ के अगर हम डिस्टिंग्विशन के लिए यहाँ देखें तो हमने एक पूरा स्ट्रक्चर बनाया, एक सर्कुलर लूप है। अब सर्कुलर लूप ऐसा किया कि हमने कार्डबोर्ड लगा रखा है, कार्डबोर्ड के ऊपर फिर से हमने आयरन नेल्स को अगर डाला तो आयरन नेल्स अपने आप को कैसे अरेंज करी तो सर्कुलर फॉर्मेट में। अब जहाँ जहाँ आप लेके जाओगे हर जगह वो सर्कुलर ही बनेगी। यहाँ लेके जाओगे तो यहाँ का ऐसे ऐसे बन जाएगा, ऐसे ऐसे, क्योंकि हर एक पार्ट छोटे छोटे स्ट्रेट वायर से मिलके बना है। हर एक पार्ट का जो छोटा छोटा अगर देखोगे पार्ट तो हर एक पार्ट स्ट्रेट वायर से, तो जिस भी पॉइंट पर आप देखेंगे हर जगह कॉन्सेंट्रिक बनेगी, और जहाँ जहाँ वायर होगा वहाँ वहाँ कॉन्सेंट्रिक, यहाँ वायर है यहाँ का कॉन्सेंट्रिक, यहाँ वायर है यहाँ का कॉन्सेंट्रिक। और डायरेक्शन के लिए अगर करंट यहाँ से एंट्री ले रहा है ऊपर की तरफ जा रहा है, और यहाँ से करंट की जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ डायरेक्शन है, तो फिर से मैग्नेटिक फील्ड की ये जो डायरेक्शन है इसके लिए हम यूज़ करेंगे राइट हैंड। अगर ऊपर जा रहा है, देखो ऊपर जा रहा है तो इधर वाला कहाँ आएगा, बाहर की तरफ आएगा, मतलब ये कहाँ आएगा, बाहर की तरफ आएगा, और ये बाहर की तरफ देखो आ भी रहा है, इधर वाला ऑटोमेटिकली कहाँ चला जाएगा, अंदर की तरफ। और जैसे ये अंदर की तरफ, ये भी अंदर की तरफ ही जाएंगे, ये तय बात है। और इधर वाला कहाँ आएगा तो बाहर की तरफ, और ये भी तय है। क्लियर है क्या?
चलिए ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं भाई। Magnetic field due to solenoid, solenoid क्या है पहले उसकी बात करते हैं। solenoid भाई कुछ नहीं, एक स्ट्रेट वायर था अपने पास, इसको स्ट्रेट वायर को हमने ऐसे बाउंड कर दिया स्प्रिंग के फॉर्मेट में, हेलिकल स्ट्रक्चर स्प्रिंग, इसे ही हम क्या कहते हैं, solenoid कहते हैं, इसे ही क्या कहते हैं हम, solenoid कहते हैं। ठीक, एक स्ट्रेट, ये क्या है, स्ट्रेट वायर, ये क्या है, स्ट्रेट वायर। स्ट्रेट वायर को हमने अगर अरेंज कर दिया हेलिकल स्ट्रक्चर में, हेलिकल स्ट्रक्चर, अगर इस हेलिकल स्ट्रक्चर दे दिया, स्प्रिंग का शेप दे दिया, तो यही क्या कहलाएगा, solenoid. ठीक है, एक स्ट्रेट वायर को अगर ऐसा हमने कर दिया तब, तो अगर इसके थ्रू हमें magnetic field lines चाहिए, मैं बोल रहा हूँ कि ये सर्कुलर पार्ट आपको दिख रहा होगा, बीच में कैसा पार्ट दिख रहा है, सर्कुलर दिख रहा है, सर्कुलर दिख रहा है, ये भी सर्कुलर है। यहाँ से अगर हमने बैटरी को कनेक्ट कर दिया, भाई बैटरी कनेक्ट कर दिया आपने, तो करंट यहाँ चलेगा, करंट यहाँ से। अब अगर देखें आप तो एक सर्कल का magnetic field lines ऐसी बनती, ठीक। अब दो एक और बना दो तो ये भी एक दूसरे को कोइंसाइड करेंगे, तो ये थोड़ा सीधा बनने लगेगा ऐसे। एक और बना दिया तो ये और सीधा बनने लगेगा इस तरीके से, ठीक, क्योंकि एक दूसरे को कैंसिल भी करेंगे। तो बहुत सारे, अगर एक सर्कल का आपको magnetic field lines draw करना आ रहा है, मैं बोल रहा हूँ कि एक सर्कल जो अपना मान लो 10 फील्ड लाइन्स को बनाता है, मैंने बोला कि दो कितने बनाएंगे, दो कितने बनाएंगे, तो दोनों मिलके कितना करेंगे, ये भी 10 बनाएगा, ये भी 10 बनाएगा, फिर एक और करता हूँ तो ये भी कितना 10 बनाएगा, टोटल तीनों मिला कितना बनाएंगे, अब 30 बनाएंगे। तो क्या जितने हम सर्कुलर लूप्स बना रहे हैं, जितने सर्कुलर लूप्स हम लगा रहे हैं, सबके through strength of magnetic field बढ़ती जा रही है। तो अगर solenoid में जितने सर्कुलर लूप्स होंगे उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ होगी, जितने टर्न्स होंगे, जितने लूप्स होंगे। तो अगर मैं इसके लिए magnetic field lines बनाऊँ तो सोचना नहीं हमें, जस्ट आप जैसे बार मैग्नेट का सोच रहे थे ऐसे करेगा, ये भी बार मैग्नेट की तरह एकदम डिट्टो बार मैग्नेट का कॉपी पेस्ट यहाँ बना देना है हमें। हमें ज़्यादा अपना टाइम नहीं वेस्ट करना है, बस हमें अब समझने की समय आ चुका है, ठीक है। बस इतना समझो कि बहुत सारे सर्कुलर लूप्स मिलके एक solenoid का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक। और यहाँ से कुछ एक इधर निकाल दो, एक इधर निकाल दो, एक स्ट्रेट निकाल। अब रही बात डायरेक्शन की, तो डायरेक्शन के लिए आपने क्या करना है, फिर से वही राइट हैंड थंब रूल का यूज़ करना। ये करंट की डायरेक्शन जा रही है और यहाँ करंट की डायरेक्शन आएगी और इधर करंट की डायरेक्शन जाएगी, ठीक। तो अगर आप देखो ध्यान से, तो हम अगर इस चीज़ के लिए बनाते हैं तो ये ऊपर, तो यहाँ से ये देखो, अगर ये थंब ऊपर जा रहा है, ये वायर थंब ऊपर जा रहा है, तो ये करंट कहाँ आ रहा है, बाहर। ये करंट आएगा इधर की तरफ, मतलब magnetic field lines कहाँ निकल रहे होंगे, बाहर की तरफ। और जैसे ये बाहर की तरफ निकला तो this pole will be have like north pole, इसकी तरफ नॉर्थ पोल। और ये अगर बाहर की तरफ निकला है तो यहाँ अंदर की तरफ आएगा। अभी तो बाहर भाई, अंदर कहाँ से, बाहर कहाँ से निकल रहा है, जब अंदर से कहीं कुछ जा ही नहीं रहा तो इस चीज़ के लिए अंदर जाएगा। और ये पोल कैसा बिहेव करेगा, तो ये वाला एंड बिहेव करेगा साउथ पोल। तो अगर आप स्ट्रक्चर सब कुछ भूल जाइए, अगर स्ट्रक्चर सब कुछ भूल जाइए, तो क्या हम बोल सकते हैं कि solenoid जो हमारा देख के लग रहा है वो एकदम सिमिलर दिख रहा है आपको बार मैग्नेट, किसकी तरह दिख रहा है आपको, बार मैग्नेट की तरह दिख रहा है। तो ये वाली भी कहानी, ठीक है, क्लियर है। और ये सब कुछ डिपेंड कर रहा है कि बैटरी जब तक है, करंट इसमें जब तक है तभी तक।
ठीक। और अगर हम स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की बात करें तो ये डायरेक्टली डिपेंडेंट करती है मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कि उसमें करंट कितना है, और दूसरा जो डिपेंड करती है directly proportional to N, N क्या है तो नंबर ऑफ टर्न्स, कितने नंबर ऑफ टर्न्स हैं उसमें per unit length, per unit length. भैया ये वाली लेंथ के ऊपर हम बात करते हैं, ये वाली लेंथ अगर L है भाई, इसको खींच दोगे तो कम हो जाएगी, दूर दूर हो जाएंगे ना, फील्ड लाइंस की क्लोजनेस कम हो जाएगी। जितना ज़्यादा क्लोज, अगर पास पास है तो भाई सारे प्रोड्यूस कर रहे हैं 10, लेकिन क्लोजनेस बढ़ जाएगी तो स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। ठीक। Solenoid is long coil of which many turns, loop as flat loop because it of its shape, field lines inside solenoid very uniform, also very strong. Field just outside coil is nearly zero, field outside क्या होती है, जीरो हो जाती है। ठीक है। स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की बात करते हैं तो हम कैसे strength of magnetic field change कर सकते हैं, नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दें या घटा दें, अकॉर्डिंग टू that कम या ज़्यादा हो जाएगी। स्ट्रेंथ ऑफ करंट, जितना आई की वैल्यू, भाई करंट I की वजह से मैग्नेटिक फील्ड आया तो आई ज़्यादा तो बी ज़्यादा होगा। ठीक। Nature of the core of the material used inside the solenoid, अगर हम आयरन कोर यूज़ करेंगे तो solenoid हो जाएगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। अब देखो मैं बोल रहा हूँ कि हमारे पास एक solenoid था, ठीक, एक solenoid था मान लो, करंट गया, अब इसके अंदर मैंने डाल दिया आयरन का बार, ठीक है, soft core iron, soft core iron. ऐसा हमने क्यों किया, क्योंकि इसकी जो मैग्नेटिक परमिएबिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है। It means ये number of field lines create करने में, magnetic field lines को क्रिएट करने में मदद करता है। पहले मान लो अगर 10 फील्ड लाइंस क्रिएट हो रही थी, अब इस बार मैग्नेट के आ जाने से हो सकता है कि 20 हो जाए, सॉरी इस सॉफ्ट कोर के आने से 20 हो जाए, तो जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाती है। तो हम सॉफ्ट कोर आयरन का यूज़ करते हैं, increase the strength of magnetic field inside the solenoid. अगर solenoid के अंदर आपने सॉफ्ट कोर आयरन डाला है तो वो magnetic field lines को बनाने में मदद करती है। जैसे भाई आपको कहीं बिजनेस करना है, मान लो किसी इलाके में आप गए, कोई हेल्प नहीं कर रहा आपकी, आप ग्रो नहीं करोगे, लेकिन आसपास के लोग आपको मिलकर सपोर्ट करेंगे, भाई आपका ऐड करा दें, आपका माउथ पब्लिसिटी करा दें, हर चीज़ कराएं, तो आप ग्रो कर जाओगे। वैसे ही solenoid मान लो 10 फील्ड क्रिएट कर रहा था, तो हमने एक मटेरियल उस solenoid के अंदर डाल दिया जो उस magnetic field lines को प्रमोट कर रहा है, प्रमोट कर दे रहा है। तो ड्यू टू that वो क्या हो जा रहा है, ड्यू टू that जो हमारी magnetic field lines है वो क्या हो जा रही है, प्रमोट हो जा रही है और स्ट्रेंथ बढ़ जा रही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अब बात करते हैं भाई कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेट में जो सॉफ्ट आयरन यूज़ करते हो तो आपके मन में सवाल ज़रूर आना चाहिए कि भाई सॉफ्ट आयरन ही क्यों बार बार बोला जाता है कि सॉफ्ट आयरन ही यूज़ करना चाहिए। इसके पीछे भी बहुत बार सवाल पूछा गया और हो सकता है इस बार भी आपसे ये चीज़ पूछ ली जाए कि हम जब इलेक्ट्रोमैग्नेट प्रिपेयर करते हैं, नो डाउट हमने भी देखा कुछ देर पहले कि हम के अंदर solenoid के अंदर कोर के अंदर बेसिकली एक सॉफ्ट आयरन डाल देते हैं, जिससे क्या होती है, strength of magnetic field boost हो जाती है और वो स्ट्रॉन्ग मैग्नेट की तरह काम करने लगता है। ठीक है, क्योंकि हमने solenoid का बिहेवियर देखा था just similar as bar magnet, लेकिन जब सॉफ्ट आयरन डालोगे तो उसकी स्ट्रेंथ और बढ़ जाएगी, थोड़ा अच्छा स्ट्रेंथ वाला मैग्नेट की तरह वो काम करने लगेगा।
लेकिन वाई सॉफ्ट आयरन कोर, और भी तो मटेरियल्स हैं जैसे कोबाल्ट है, स्टील है, निकल है, तो हम इनको क्यों नहीं यूज़ कर रहे? क्योंकि देखो हमारा मेन मोटो पहले हमें समझना पड़ेगा कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेट क्यों प्रिपेयर कर रहे हैं, उसके पीछे हमारा मोटो क्या है। अगर वो चीज़ समझ में आ जाती है तो फिर चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जैसे अगर मैं इलेक्ट्रोमैग्नेट की बात करता हूँ तो हम इनको क्यों ही बनाते हैं, हम इनके काम क्या है, ये यूज़ की बात करते हैं। थोड़ा सा हम लोग दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से सोचने समझने की कोशिश करेंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेट की बात करूँ तो मैं इनको एज अ टेम्पररी मैग्नेट बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, मतलब जब हमारा मन हो तो इनको मैग्नेट की तरह बिहेव कराएं और जब हमारा मन हो तो ये मैग्नेट की तरह बिहेव ना करें। ठीक, टेम्पररी मैग्नेट की तरह बिहेव कराना है। It means जब हमें ज़रूरत पड़े भाई ये एज ए मैग्नेट काम करें, और जब ज़रूरत नहीं पड़े तो एज ए मैग्नेट काम नहीं करें। अब हमने देखा था कुछ देर पहले कि भाई solenoid था पहले, तो हम उसमें जब करंट पास करा रहे थे तब जाके वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करा था और मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा था। तो अगर सेम केस से हम लोग समझने की कोशिश करें तो हम अभी भी वही सेम केस बोल रहा हूँ कि अभी भी हम करंट को पास कराएं, जब करंट हटा दे जैसे ही, क्योंकि जो भी ये इफेक्ट निकल के आ रहा है, जो भी प्रॉपर वो मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा था, वो सब कुछ किसके इफेक्ट की वजह से था, करंट के इफेक्ट की वजह से था। तो करंट अगर हम हटा दें तो वो पूरी तरीके से मैग्नेट की तरह बिहेव ना करे, हमारा यही मोटो है। तो ऐसा मटेरियल हम यूज़ करेंगे कि अगर करंट को हटाए तो मैग्नेट की तरह बिहेव ना करे, मतलब अपनी जो भी ये magnetic प्रॉपर्टी है, magnetic प्रॉपर्टी हो, ये लूज कर दे, प्रॉपर्टी लूज कर दे, loses when current is off. ये हम काम करने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा मेन मोटो ये है कि अगर करंट हमने हटा दिया तो अब उसके पास मैग्नेटिक प्रॉपर्टी नहीं बचनी चाहिए। जबकि हम और कुछ अगर मटेरियल यूज़ करते हैं लाइक सॉफ्ट आयरन के लिए, अगर उसके अलावा कुछ भी यूज़ करते हुआ, जैसे स्टील को यूज़ करते हो, steel is not use to make electromagnet, is does not loses all its magnetism when current is switched off. जब करंट को ऑफ भी कर दोगे तब भी अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को लूज नहीं करती, स्टील वो मैग्नेट की तरह बिहेव करे। लेकिन हमें तो एक परमानेंट मैग्नेट नहीं बना रहे, हम टेम्पररी मैग्नेट बना रहे हैं कि जब हम करंट पास करें तो मैग्नेट की तरह बिहेव करें, जब ना कराएं तो ना करें। ठीक है, तो ये रीज़न था उसके पीछे। चलिए उसके यूजेस की बात कर लेते हैं। एप्लीकेशन, हम हैवी ऑब्जेक्ट्स को उठाने में यूज़ करते हैं। In factory very strong electric magnet are used with cranes for lifting heavy iron magnet ingots. ठीक, इसके बाद electrical devices such as motors में यूज़ करते हैं, जनरेटर्स में यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिक बेल्स में यूज़ करते हैं। जैसे करंट पास करोगे वो बेल मैग्नेट की तरह उसको अट्रैक्ट करेगा, उस पर टैप करेगा। To separate iron ore from the muddy impurities in the metallurgical industries, इसके लिए भी यूज़ करते हैं हम लोग। चलिए difference between something permanent magnet and electromagnet की बात करते हैं। मान लो परमानेंट मैग्नेट जैसे बार मैग्नेट को आप यहाँ क्या मान लीजिए बार मैग्नेट, परमानेंट मैग्नेट मतलब बार मैग्नेट, और इधर हम देखें तो ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेट की हम लोग समझ लेते हैं। हम यहाँ इधर जो भी पॉइंट्स बता रहे होंगे वो सब कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेट्स को कंसिडर करके बता रहे होंगे, और इधर जितने भी पॉइंट्स की हम बात कर रहे होंगे वो सब कुछ कंसिडर किसको कर रहे हैं, तो हम लोग बार मैग्नेट को। तो बार मैग्नेट अगर आपने कोई भी उठा लिया, मान लो ये अपना ऐसा कुछ बार मैग्नेट हमने उठा लिया, तो ये बार मैग्नेट देख के लग रहा है भाई अगर इसकी स्ट्रेंथ है 10 टेस्ला, 10 टेस्ला की, तो वो स्ट्रेंथ नहीं बदलने वाली, वो हर बार उतना ही रहेगा, हर बार उतना ही रहेगा। अगर जितने की उसकी स्ट्रेंथ मैग्नेटिक फील्ड की, जितने स्ट्रेंथ का मैग्नेट वो उतने की ही मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, ना उससे कम करेगा ना उससे ज़्यादा करेगा। ठीक। अब दूसरी पॉइंट्स, मैग्नेटिक फील्ड परमानेंट होती है, वो हटेगी नहीं, मैग्नेट जब तक रहेगा तब तक मैग्नेटिक फील्ड रहेगी रहेगी, और पोलैरिटी भी फिक्स्ड है कि यहाँ नॉर्थ रहेगा यहाँ साउथ रहेगा। जबकि अब अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के केस की बात करें तो हमें पता है कि करंट की ही वजह से मैग्नेटिक फील्ड आई है, तो जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ज़्यादा मैग्नेटिक उसकी फील्ड होगी, स्ट्रेंथ उतनी ज़्यादा होगी। तो करंट पर डिपेंड कर रहा है, नंबर ऑफ टर्न्स पर डिपेंड कर रहा था, तो बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड कर रहा था। ये फिक्स नहीं है, ये वेरी कर सकता है। Electromagnet is not fixed. Magnetic field is temporary, I also called temporary magnet, इसीलिए इनको हम टेम्पररी मैग्नेट भी कहते हैं, क्योंकि ये इनकी स्ट्रेंथ है वो टेम्पररी है, करंट के साथ खत्म हो जाएगी। अगर करंट हटाया गया तो मैग्नेटिक फील्ड भी खत्म। These are the temporary magnetic. ठीक। और पोलैरिटी चेंज की जा सकती, can be change by reversing the current, क्योंकि डायरेक्शन का ही खेल है, रिवर्सिंग the current, क्योंकि डायरेक्शन का खेल है, डायरेक्शन बदलोगे करंट का तो जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही थी, मान लो अगर कॉइल ये एक कॉइल ये है, एक कॉइल ये है, दो कॉइल अपने पास, अगर यहाँ हमने इस तरीके से बनाया, ठीक, अगर ये वाला पोल नॉर्थ था, ये वाला साउथ था, तो अगर जस्ट इस केस में अगर करंट को हम रिवर्स कर देते हैं, अब इधर से आए इधर से आए, इस केस में होगा क्या दोस्त, उसको ध्यान से देखिए, ये वाला पोल साउथ हो जाएगा, ये वाला पोल नॉर्थ हो जाएगा। करंट की डायरेक्शन को जैसे आप रिवर्स करोगे पोलैरिटी आपस में क्या हो जाएगी, तो चेंज हो जाएगी। ये बात आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि डायरेक्शन रिवर्स होगा, डायरेक्शन रिवर्स होने से पोलैरिटी भी क्या हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। ठीक है, चलिए आते यहाँ पर force on a moving charge. देखो सिंपल सी बात, अगर आप देखो, मान लो मैग्नेटिक फील्ड है अपने पास, ऐसा कुछ मैग्नेटिक फील्ड जा रहा होगा, ऐसा कुछ मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है, ये क्या है, तो मैग्नेटिक फील्ड पर क्वेश्चन आता है और आएगा भी, इस बात को अपने दिमाग में एकदम 100% बैठा लीजिएगा। अब वो चार्ज कई तरीके का हो सकता है, लेकिन हमारी जो ऑब्जर्वेशन है सब कुछ किसके लिए है, एक पॉजिटिव चार्ज के लिए। तो मान लो एक प्लस क्यू का चार्ज पॉजिटिव चार्ज के लिए, ये इधर जा रहा है किसी we velocity, किसी we velocity. अब जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड में जाएगा तो इसके ऊपर एक फोर्स लगेगा जो मैग्नेटिक फोर्स होगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक फोर्स बोलेंगे। अब लेकिन उससे पहले ज़रूरी बात यह है कि इसकी डायरेक्शन क्या होगी, इसकी फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगी, क्योंकि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो फोर्स एक डायरेक्शन में ही लगेगी, वो डायरेक्शन ही निकालना है हमें और कुछ नहीं निकालना। तो इसके लिए हमें एक रूल पढ़ना पड़ेगा, फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल। उसके लिए I think Fleming's left hand rule. अब इसको देखो यहाँ पर, तो आपके पास तीन चीज़ें हैं, आपके पास ये लेफ्ट हैंड, अब इस लेफ्ट हैंड की जस्ट अरेंजमेंट, मेरा ही हाथ है देखो मैंने वहीं पर चिपकाया हुआ है, तो इस लेफ्ट हैंड की अरेंजमेंट को आपको मेन समझना है कि ये दो उंगलियां, ये लास्ट की दो उंगलियां, ये जो ये दिख रही है ना, एक दो, इसका कोई यूज़ नहीं, इनको हटा लो, इनका कोई यूज़ नहीं, बची जो तीन, इनका यूज़। थंब को रखो एकदम स्ट्रेट, इनको रखो एकदम स्ट्रेट और इनको रखो एकदम स्ट्रेट। कहने का मतलब ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने, हम एकदम स्ट्रेट, ये एकदम स्ट्रेट, ये एकदम स्ट्रेट, ठीक। अब इसके बाद याद रखो, थंब को याद रखो, father mother child, father mother child, father mother child. Father का क्या मतलब भाई? फोर्स। फादर का मतलब क्या, देखो यहाँ फोर्स, और मदर का मतलब क्या है? मैग्नेटिक फील्ड, और ई फॉर चाइल्ड का मतलब करंट हो गया, या फिर हम इसको चार्ज की तरह भी मैं बोल सकता हूँ कि जिस डायरेक्शन में चार्ज फ्लो कर रहा होगा उसी डायरेक्शन में ऑब्वियसली करंट की डायरेक्शन होगी। मान लो कोई वायर है ये, इस वायर में अगर पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन फ्लो करने की इधर है तो करंट की डायरेक्शन क्या होगी? यही होगी। तो दोनों की डायरेक्शन सेम होती है, इसलिए करंट की डायरेक्शन हो या चार्ज की डायरेक्शन हो सेम है, पॉजिटिव चार्ज की, लेकिन नेगेटिव के केस में जस्ट अपोजिट हो जाएगा। तो अगर ये केस की हम बात करते हैं तो फादर मदर चाइल्ड, फादर से फोर्स, मदर से मैग्नेटिक फील्ड, चाइल्ड से करंट या फिर चार्ज। अब हमें करना क्या है, ये यूज किया जाता है, use to find the force, sorry the direction of force, use to find the direction of force, direction of force on a charge और करंट कैरिंग वायर, और करंट कैरिंग वायर। या तो भैया चार्ज के ऊपर हम इस चीज़ को अप्लाई कर लें, या फिर कोई एक ऐसा वायर हो जो करंट को कैरी कर रहा हो, दोनों केस में हम इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, दोनों केस में, ठीक। तो सबसे पहले हमने देखा था भाई राइट हैंड थंब रूल, कि वो कहाँ यूज़ करते थे, to find out the direction of magnetic field की जो फील्ड लाइन्स है उनकी डायरेक्शन को निकालने के लिए हम यूज़ करते थे कि कैसे हम कोई भी एक करंट कैरिंग वायर होगा तो उसकी जो स्ट्रेंथ होगी, जो magnetic field lines बन रही होंगी उनकी डायरेक्शंस कैसे निकालें, वो रूल वहाँ से था। दूसरा हम यूज़ कर रहे हैं फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल, और ये क्यों यूज़ कर रहे हैं, तो हम ये यूज़ कर रहे हैं डायरेक्शन ऑफ फोर्स को फाइंड आउट करने में किसी भी चार्ज या फिर किसी भी करंट कैरिंग वायर को जब मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखा जाता है, ठीक है। चार्ज होगा तो मोशन में होगा और वायर होगा तो करंट वाला, उसमें वायर की मोशन की कोई ज़रूरत नहीं, करंट है तो भाई चार्ज की मोशन है ही। तो यहाँ अगर हम देखने की कोशिश करें, अपने पास अब उस रूल को अप्लाई करने का समय आ गया कि भाई थोड़ा सा एप्लीकेशन पार्ट की तरफ चलते हैं। तो मैं बोल रहा हूँ कि ये क्या था अपना फोर्स, ये क्या था मैग्नेटिक फील्ड, ये क्या था अपना direction of charge, motion of charge. तो अगर हम देखें तो मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है भाई, M father mother, sorry father mother child, तो ये मैग्नेटिक फील्ड, ये क्या है चार्ज की मोशन के डायरेक्शन। तो फोर्स कहाँ आ रही है, तो फोर्स जो भी इसके ऊपर आ रहा है, फोर्स जो इसके ऊपर आ रहा है वो कहाँ आ रहा है, मैं बोल रहा हूँ कि जो इसके ऊपर फोर्स लग रहा है वो इस डायरेक्शन में, डॉट वाली डायरेक्शन में लग रहा है। फोर्स जो लग रहा है वो कहाँ लग रहा है, ऐसे। मैं मतलब बोल सकता हूँ कि आउटसाइड the board, board के आउटसाइड फोर्स लग रहा है, आउटसाइड the board मतलब बोर्ड से बाहर की तरफ, आपकी मोबाइल की स्क्रीन से बाहर की तरफ फोर्स, ठीक है, क्लियर है। लेकिन ये तब होगा जब हमारा चार्ज क्या होगा, पॉजिटिव। लेकिन अगर मैं सेम केस की यहाँ बात करता हूँ, मैं बोल रहा हूँ सेम केस में ऐसे, ऐसे मैंने सेम केस ऐसा बोला कि let suppose this is electron और ये फिर से मूव कर रहा है किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, मैग्नेटिक फील्ड को बी से दिखाते हैं और ऊपर जो बना रहा हूँ that is vector, it means direction. ठीक, अगर मैं अभी बोल रहा हूँ तो हमने देखो एक चार्ज के केस का पढ़ा हुआ है, चार्ज के केस का रटो, लेकिन आप शुरू से जानते ये आ रहे हैं, क्या जानते हुए आ रहे हैं भाई, शुरू से ये जानता आ रहा हूँ मैं कि मान लो कोई एक वायर है, अगर उसमें पॉजिटिव चार्ज अगर इधर फ्लो कर रहा होगा इधर की तरफ, तो करंट की भी डायरेक्शन कहाँ होगी, इधर की तरफ। लेकिन उस वायर में जो इलेक्ट्रॉन का मोशन होता है वो कहाँ होता है, जस्ट अपोजिट। हम पॉजिटिव वाले को ही कन्वेंशनल डायरेक्शन मानते हैं करंट का, जबकि पॉजिटिव के जस्ट अपोजिट मूव करता है क्या, नेगेटिव। तो वही सेम चीज़ को यहाँ अप्लाई करना है। तो मैं बोल रहा हूँ अगर इलेक्ट्रॉन इधर आ रहा होगा, पॉजिटिव चार्ज किधर जा रहा होगा, अगर करंट वाला केस सिनेरियो मान पर मोशन, और जो हम ये फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल लगाए हैं वो सब हमारी observation only based on positive charge. तो मान लो या तो दो तरीके हैं आपके पास। पहला तरीका कि भाई हम इस तरीके से पहले ही सेपरेट कर लें कि पॉजिटिव चार्ज ऊपर जा रहा होगा, अब ऊपर जा रहा होगा और मैग्नेटिक फील्ड है आपके पास तो आप निकाल सकते हैं। या तो दूसरा केस आप क्या करिए, चार्ज छोड़ो, पॉजिटिव चार्ज भी छोड़ दो, सब कुछ भूल जाओ, मान लो ये पॉजिटिव चार्ज नहीं, इनको खत्म कर दो। हम इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर अपनी ऑब्जर्वेशन लगाते हैं, लेफ्ट हैंड रूल को लगाते हैं, और जो भी फोर्स की डायरेक्शन आएगी बस उसका अपोजिट डायरेक्शन मान लेना। जैसे मैं बोल रहा हूँ अपने पास अगर रखें तो मोशन नीचे हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इधर है, फोर्स कहाँ रहा है, आउटसाइड the board. Force जो आ रहा था वो तो आ रहा था कितना भाई, आउटसाइड the board. जो फोर्स आ रहा है वो कितना आ रहा है, आउटसाइड the board. लेकिन ये नेगेटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज होने की वजह से हम इसका जस्ट अपोजिट मानेंगे, it means cross, which means कि inside the board, which means क्या है, इनसाइड the board. इस पर जो फोर्स लग रहा होगा वो क्या लग रहा होगा, इनसाइड the board लग रहा होगा। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमारी यहाँ पर जो चार्ज है वो नेगेटिव है, पॉजिटिव नहीं। हमने पॉजिटिव वाली डायरेक्शन निकाली कि भाई बाहर आ रही थी, तो उसकी जस्ट अपोजिट कहाँ होगी, अंदर की तरफ 180 डिग्री पे। जैसे अगर पॉजिटिव चार्ज के लिए डायरेक्शन आ रही है तो इलेक्ट्रॉन के लिए डायरेक्शन क्या होगी, ये होगी। अगर पॉजिटिव चार्ज के लिए डायरेक्शन ये आ रही है तो उसकी जस्ट अपोजिट वाली डायरेक्शन क्या होगी, अगर ये पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन होगी ये इलेक्ट्रॉन के लिए डायरेक्शन होगी, ये पॉजिटिव चार्ज के लिए अगर डायरेक्शन होगी तो ये इलेक्ट्रॉन के लिए डायरेक्शन होगी। तो जो भी पॉजिटिव चार्ज का आएगा उसका जस्ट अपोजिट, या इलेक्ट्रॉन को जो भी आएगा उसका जस्ट अपोजिट आपने। क्लियर है, क्योंकि हमारी observation is only based on the positive. चलिए उसके ऊपर एक सवाल अब करते हैं, डायरेक्शन को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं फटाफट से, जल्दी जल्दी। एन इलेक्ट्रॉन एंटर्स, देखिए इलेक्ट्रॉन नीचे आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड ये है, तो फटाफट ये वाला डायरेक्शन लगाओ, इलेक्ट्रॉन नीचे, magnetic field, father mother child, charge, magnetic field, force. ये थंब ऑटोमेटिक आपको फोर्स की डायरेक्शन दे देता है। तो हम ऐसे रखेंगे, फोर्स कहाँ रहा है, आउटसाइड, आ तो देखो रहा है आउटसाइड, इस डॉट को हम पढ़ते हैं हमेशा आउटसाइड, फोर्स तो आ रहा है आउटसाइड, बट ये चार्ज है कौन सा, इलेक्ट्रॉन। आउटसाइड ना होके जो फोर्स लगेगा वो कहाँ लगेगा, तो वो फोर्स लगेगा इनसाइड।
फोर्स कहाँ लगेगा, इनसाइड लगेगा, और इनसाइड को हम ऐसे दिखाते हैं क्रॉस करके, क्रॉस इनसाइड। तो अगर मैं देखूं इनसाइड मतलब into the page, obviously into the page, option number D will be the correct, option number D will be the correct. ठीक है, चलिए और एक सवाल है। अब अल्फा पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल क्या है, देखो तो हम ऐसे भी बोल सकते हैं alpha particle, alpha particle is nothing but He2+, और ये एक पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल। कैसा पार्टिकल है भाई, पॉजिटिवली चार्ज्ड, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन्स है ही नहीं, चार्ज्ड पार्टिकल जितने भी हैं सब प्रोटॉन ही है, इलेक्ट्रॉन नहीं है। ठीक, दो इलेक्ट्रॉन था निकाल दिया गया। ठीक है, तो ये हीलियम प्लस पॉजिटिवली है। ठीक है, मान लो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये वेस्ट है, ईस्ट है, ये डायरेक्शन है मान लो इस तरीके से। अब बोला क्या गया है, a positively charged particle projected towards west is deflected towards north. एक कोई अल्फा पार्टिकल है जो वेस्ट की तरफ जा रहा था, वेस्ट की तरफ उसकी डायरेक्शन ऑफ जो चार्ज की मोशन है सब ऐसा इधर जा रहा है, वो अल्फा पार्टिकल किधर भाग रहा था, तो इधर भाग रहा था, अल्फा पार्टिकल वेस्ट की तरफ जा रहा था, लेकिन कुछ देर बाद देखा गया इसकी डिफ्लेक्शन कहाँ देखी गई, तो नॉर्थ की तरफ। जो डिफ्लेक्शन इधर जा रही है मतलब इसके ऊपर जो फोर्स लग रहा होगा, डिफ्लेक्शन का मतलब क्या है, फोर्स, वो फोर्स कहाँ लग रहा है, इधर। तो पूछा गया मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताइए। अभी भी हमें कुछ नहीं करना, अपने पास तीन था, फादर मदर चाइल्ड, दो को प्लेस करो, तीसरे की डायरेक्शन ऑटोमेटिक आएगी, फोर्स मैग्नेटिक फील्ड चार्ज। तो मैं बोल रहा हूँ कि फोर्स कहाँ लग रहा है, ऊपर, देखो ऐसे फोर्स कहाँ लग रहा है, ऊपर। मेरा ये क्या है, चार्ज, चार्ज की मोशन कहाँ हो रही है, इधर इधर। फोर्स कहाँ लग रहा है, ऊपर, तो ये बाहर की तरफ आ रहा है, आउटसाइड आ रहा है, बोलो आउटसाइड आ रहा है, it means upward आ रहा है, कहाँ रहा है, अपवर्ड, अपवर्ड। ठीक है, क्लियर है क्या, क्लियर है। मतलब यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन डॉट होगी, ये होगी मैग्नेटिक डायरेक्शन। ठीक है दोस्त, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब force on the current carrying wire, देखो एक समझो आप बात को, अगर कोई एक करंट कैरिंग वायर है, इसमें मान लो करंट जा रहा है, तो क्या इसके अंदर बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज होंगे, बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज होंगे, बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज होंगे, बहुत सारे, और सारे के सारे चार्ज होंगे वो क्या कर रहे होंगे, मूव कर रहे होंगे। सारे के सारे चार्ज क्या कर रहे होंगे, मूव, क्योंकि फ्लो ऑफ चार्ज। अगर करंट को हम देखें तो करंट है ही क्या, फ्लो ऑफ चार्ज। बोलो करंट है ही क्या मेरे भाई, तो this is the flow of charge. अगर करंट है इस वायर में और मैंने इसमें मैग्नेटिक फील्ड, मान लो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कुछ मैंने ये रख दिया, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कहाँ है, ऊपर की तरफ, करंट कहाँ जा रहा है, इधर।
इधर करंट की डायरेक्शन है और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कहाँ है, ऊपर। अभी भी हमें कोई दूसरा रूल नहीं लगाना, लेफ्ट हैंड नियम ही लगाना। तो आप इतना समझो कि आप छोटे छोटे हर चार्ज को समझने की कोशिश करो, हर चार्ज को समझने की कोशिश करो, हर चार्ज को समझने की कोशिश करो। जितने भी चार्जेस होंगे सारे मोशन में होंगे। और अभी हमने motion of charge in magnetic field देखा, चार्ज के ऊपर फोर्स लग, तो अगर एक होगा तो भाई एक फोर्स लगेगा, दो होगा तो दो लगेगा, तीन होगा तो चार लगेगा, सॉरी तीन होगा तो तीन लगेगा, चार होगा तो चार लगेगा। तो जितने चार्ज होंगे उसके अंदर उतना ही फोर्स लगेगा। तो मैं बोल रहा हूँ कि बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज होंगे, मतलब बहुत ज़्यादा फोर्स लगेगा, मतलब पूरे के पूरे वायर पर फोर्स लगेगा। और डायरेक्शन की बात करें तो भाई मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, चार्ज की डायरेक्शन ये है, ये ऐसे, ये अगर देखो तो मैग्नेटिक फील्ड ये जा रही है ऊपर, मैग्नेटिक फील्ड जा रही है ऊपर, ये जा रहा है आगे की तरफ, तो ये कहाँ रहा है, आउटसाइड। जो हमारा फोर्स आ रहा है वो क्या आ रहा है, आउटसाइड आ रहा है, आउटसाइड आ रहा है, आउटसाइड। जो फोर्स आएगा, डायरेक्शन ऑफ फोर्स, ये कहाँ आ रहा है, आउटसाइड आ रहा है, या फिर आउटवर्ड बोल सकते हैं, आउटवर्ड। तो मतलब अगर आप देखें तो भाई हर एक चार्ज के ऊपर ऐसा ही फोर्स लग रहा होगा। मैं बोलूँगा यहाँ पर वाला जो चार्ज है उसके ऊपर डॉट, यहाँ वाला चार्ज, ये वाला, सारे चार्ज के ऊपर जो फोर्स लग रहा होगा कहाँ लग रहा होगा, ऊपर लग रहा होगा। और अगर एक फोर्स की वैल्यू मान लेता हूँ मैं कि F होगी, F होगी, भाई जितने चार्ज होंगे उतने, मान लो एन चार्ज है तो N times of F total wire पर लग रहा होगा। ये जो फोर्स है वो किस पर है, टोटल वायर के ऊपर फोर्स लग रहा होगा, टोटल वायर के ऊपर जितने भी चार्ज होंगे जितनी दूरी में सबके ऊपर। मतलब कोई भी एक करंट कैरिंग वायर को अगर हम रखते हैं किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में तो क्या उसके ऊपर फोर्स लगेगा? बिल्कुल लगेगा। क्यों लगेगा? क्योंकि भाई उसके अंदर बहुत सारे चार्ज हैं और हर चार्ज पर फोर्स लगता है मैग्नेटिक फील्ड में, अगर वो मोशन में है तो, मोशन में नहीं है तो चार्ज नहीं लगेगा, फोर्स नहीं लगेगा। क्योंकि हमें चाहिए ना direction of motion of charge. ये वाली जो थंब थी ये चार्ज की मोशन की डायरेक्शन में आप प्लेस करते हैं, ये वाली जो थंब है इसको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में प्लेस करते हैं, ये ऑटोमेटिक फोर्स की डायरेक्शन आ जाती है। या फिर कहीं कहीं फोर्स की डायरेक्शन दी गई होगी आपको, मैग्नेटिक फील्ड की दी गई तो चार्ज किस डायरेक्शन मूव करेगा। तो तीनों में से दो की रिप्लेसमेंट आपने करनी है और तीसरी ऑटोमेटिक आपके सामने डायरेक्शन। तो तीन चार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे हो जाएगा। लेफ्ट हैंड रूल हमने देख लिया। अब एक एम्पियर्स का एक्सपेरिमेंट था, इसकी अगर हम बात करें तो देखो यहाँ पर उन्होंने क्या किया, हॉर्स शू मैग्नेट लिया और बीच में एक करंट कैरिंग वायर रखा। तो आप देख रहे हैं कि वायर जो था वो वायर ऐसा था, कैसे रखा गया था, ऐसे, लेकिन वो अपनी जगह से बेंड होकर कहाँ चला गया, ऊपर। तो ऐसा क्यों हुआ? तो देखो अगर ये हमने मैग्नेट लगा रखा है, ये नॉर्थ है ये साउथ, तो भाई अगर ये मैग्नेट आपने लगाया तो नॉर्थ से साउथ होगी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, ये क्या होगी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, और वायर यहाँ पर आपने रखा। तो अगर हम देखें तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन इधर है और करंट की डायरेक्शन इधर है। देखो ये अगर ऐसे देखो तो ये मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है भाई, north to south, north to south जा रही है, और ये क्या है, करंट की डायरेक्शन इधर, तो फोर्स कहाँ लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है ना फोर्स, ऊपर की तरफ, मतलब ये वायर कहाँ बेंड करेगा, ऊपर। अब लेकिन मैं दूसरा काम कर रहा हूँ, अभी भी सेम सेटअप है, अभी भी सेम सेटअप है, लेकिन अब क्या कर रहा हूँ, रिवर्सिंग the current. हम अब क्या कर रहे हैं, रिवर्सिंग the current. अगर हम करंट की डायरेक्शन को रिवर्स कर रहे हैं तो आप देखिए फोर्स की डायरेक्शन बदल जा रही है। Reversing the current will reverse the direction of force, force की डायरेक्शन को रिवर्स कर दी। क्यों? क्योंकि करंट अब इधर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड किधर है, अभी भी इधर है। लेकिन आप देखो ऐसा सेटअप, थोड़ा हाथ टेढ़ा करना पड़ेगा ऐसे, ये मैग्नेटिक फील्ड, ओहो हो, ऐसा करना पड़ेगा। देखो ये ऐसा सेटअप, मैग्नेटिक फील्ड अभी भी कहाँ जा रही है, अंदर की तरफ। करंट अब किधर हो गया, इधर, तो फोर्स कहाँ लग रहा है, नीचे। फोर्स लगेगा ही कहाँ भाई, नीचे की तरफ। तो ये कुछ सेटअप था उनके बेसिस पर। अगर हम करंट को भाई चेंज करेंगे तो चेंज होगा। I think इसमें कोई चीज़ पूछी नहीं जाएगी, छोड़ो इसको और लीव कर, बट एक एक्टिविटी के तौर पर एक मान लो कर लो सब। देखो अब इसको एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ, मान लो कोई भी अगर है, F बराबर होता है I to L into B into sine theta. मान लो कोई भी करंट कैरिंग वायर है तो उसमें फोर्स की जो वैल्यू होती है ये होती है। I क्या है, I is current in wire. ये क्यों बता रहा हूँ आपको समझने के लिए, करंट इन वायर। L क्या है, length of wire, length of wire. देखो अगर ध्यान से समझोगे तो भाई जितना लेंथ होगा उतना चार्ज होगा, तो उतना ज़्यादा फोर्स। ये क्या है, तो मैग्नेटिक फील्ड। और अगर हम साइन थीटा की बात करते हैं ना, तो बेसिकली थीटा की बात करता हूँ, एंगल की बात करता हूँ। तो वैसे तो देखो करंट का कोई डायरेक्शन नहीं होता, बट वो बेसिकली चार्ज ऑफ मोशन के ऊपर। तो ये क्या है, एंगल। ये क्या है, एंगल बिटवीन करंट। आपने ये इतना समझना है कि करंट एंड मैग्नेटिक फील्ड के बीच का डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, ठीक। अब अगर आपको कई केसेस दिया जा सकता है, पहला केस देखो, मान लो ये एक वायर है, दूसरा केस एक वायर ये है, तीसरा केस की एक वायर ये पहला वायर, दूसरा वायर, तीसरा वायर, और तीनों में आई ही है, आई ही है, आई ही है, और लेंथ भी तीनों का बराबर है, यहाँ नहीं दिख रहा है बट बराबर है, तीनों का लेंथ बराबर है। और ये क्या है अपने पास, मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फोर्स किसमें ज़्यादा होगा, तो अगर आप देखेंगे तो मैं बोल रहा हूँ कि फोर्स जो होता है वो होता है I into L into B into sine का थीटा, यही होता है। मैं बोल रहा हूँ कि करंट सब में सेम है, लेंथ सबका सेम है और मैग्नेटिक फील्ड भी सबका सेम है। तब ये तीनों तो कांस्टेंट हो गया, ये तीनों तो क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। अब जो बच रहा है वो क्या बच रहा है, एंगल बच रहा है।
एंगल बच रहा है। तो कभी भी फोर्स मिनिमम मैक्सिमम हमें देखना है तो the wire जो है अपना और मैग्नेटिक फील्ड जो के बीच का एंगल देखोगे, एंगल कितना, और इसके लिए आप थोड़ा सा साइन थीटा कॉस थीटा पढ़े हो तो याद होना चाहिए, वो वैल्यूज़ याद होनी चाहिए। तो अगर हम पहले केस की बात करता हूँ मैं, पहले केस में साइन थीटा अगर यहाँ देखो, ठीक, चलो साइन थीटा भी हटाओ, अगर पहले केस में आप देखो, पहले केस में क्या है, पहले केस में थीटा जो है ना वो 90 डिग्री है, और दूसरे केस में अगर हम देखें तो थीटा जो है ना वो लेस देन 90 डिग्री। दूसरे केस में देखोगे तो theta will be equal to 0 degree है। कैसे दिखाता हूँ, मैग्नेटिक फील्ड किधर है, इधर है, करंट किधर है, इधर, तो दोनों के बीच का एंगल थीटा बराबर 90 डिग्री। यहाँ कुछ ऐसा है, यहाँ कुछ ऐसा है, ना ये जीरो है, ना ही जीरो है, ना ही 90, मतलब थीटा is less than 90 degree और ज़्यादा है किससे, जीरो से, ठीक। जबकि इस केस की अगर हम बात करें तीसरे वाले में, तो भाई यही मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन और यही करंट की डायरेक्शन, जब दोनों डायरेक्शन सेम तो theta will be equal to 0, ठीक। तो अगर यहाँ हम देखें तो ये 0 डिग्री से भाई ज़्यादा भी था ये भी, तो यहाँ अगर हम साइन थीटा की बात करें, साइन 90 डिग्री की जो वैल्यू होती है वो होती है 0, और यहाँ अगर देखें तो साइन ना साइन 90 की 1 होती है, थोड़ा कन्फ्यूजन है, साइन 90 की वैल्यू होती है 1, और साइन अगर इस केस में साइन थीटा की वैल्यू देखें तो साइन थीटा की वैल्यू वेरी करेगी, क्योंकि ना तो ये 0 है और ना ही क्या है 1 है। तो जब 0 होती तो 1 होता, 0 होता, 0 से लेके साइन थीटा की वैल्यू वेरी करेगी 1, ना ही 1 होगी, उससे कम ही रहेगी। और साइन 0 के केस में साइन 0 डिग्री की वैल्यू होती है 0 के बराबर। तो अगर हम तीनों में फोर्स की बात करें तो पहले वाले में अगर आप देखोगे, पहले वाले में देखोगे तो फोर्स क्या आएगा, यहाँ आएगा I L I B L, ठीक। इसमें क्या आएगा, समथिंग IBL आएगा, लेकिन कुछ उससे 1 से कम आएगी साइन थीटा की वैल्यू, मान लो 1/2 आ रही है, मान लेते हैं, तो IBL/2 इसमें आ गया, इसमें कितना आ गया, तो इसमें आ गया 4 और 0। तो मैक्सिमम किस में दिख रहा है आपको, IBL में, इसमें क्या भाई थोड़ा उससे कम दिख रहा है, जबकि इसमें आपको 0 ही दिख रहा है। तो जब पैरेलल होगा मैग्नेटिक फील्ड और करंट कैरिंग वायर की डायरेक्शन, तो इस केस में फोर्स 0 होगा, क्योंकि angle between them is 0, ठीक, 0 इसी केस में। तो पैरेलल वायर्स के बीच में पैरेलल अगर मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल वायर रखा है तो नो फोर्स, मैक्सिमम चाहिए तो परपेंडिकुलर रखिए, और मिनिमम चाहिए तो किसी भी एक एंगल पर रखिए, ठीक, सॉरी 0 पे रख लीजिए, ठीक। चलिए मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फोर्स हमने देख लिया। अब जो लास्ट टॉपिक बचता है वो बचता है अपने पास डोमेस्टिक सर्किट। अब डोमेस्टिक सर्किट भी थोड़ा सा हम लोग अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, और एक टॉपिक और है जो NCERT में नहीं है, NDC। तो डोमेस्टिक सर्किट में देखो हम क्या करते हैं, बेसिकली आप अपने घर पे करंट लेके आते हो तो बेसिकली तीन तरीके के वायर हमारे पास घर में आते हैं। पहला वायर अर्थ वायर, दूसरा लाइव वायर और तीसरा न्यूट्रल वायर। तो अगर हम NCERT को देखते हुए चलें तो अपने पास तीन तरीके के वायर हैं। सबसे पहला कौन सा भाई, अर्थ का वायर, जिसका कलर क्या है, तो यह है कलर ग्रीन, आपको कलर यहाँ पर दिख रहा होगा ग्रीन कलर।
उसके बाद लाइव वायर जो रेड वायर की तरह डेंजर है, रेड का आप मतलब समझ सकते हैं डेंजर वायर, जिसमें करंट होता है एक्चुअली, जिसमें करंट कैरिंग वायर, जिसमें करंट होता है, करंट कैरिंग वायर। बाकी लगभग आपको वायर करंट वाले नहीं मिलेंगे, लेकिन ये लाइव वायर है जिसमें करंट होता है, current carrying wire. Neutral wire जो रिवर्सिंग the current के लिए काम आता है, करंट को रिवर्स करने के लिए, जिसका कलर क्या है, ब्लैक कलर। ठीक, अब देखो अगर हम ये देखें तो यहाँ पर अपने घर पे भाई खंबा वंबा होगा, तो वहाँ से सबसे पहले दो जो आपकी जो फेज है, जो खंबा है, उससे दो तरीके के वायर हमारे घर में आते हैं। सबसे पहला लाइव और दूसरा न्यूट्रल, ये दो। और ये अर्थ वायर हम यूज़ करते हैं, या तो अब तो वहीं से ट्रांसफार्मर से ही आने लगा, लेकिन पहले हम घर में क्या करते थे, घर के कॉर्नर पर ही गाड़ लेते थे कुछ मेटेलिक ऑब्जेक्ट को ज़मीन के अंदर गाड़ लो और उससे एक वायर कनेक्ट करके ले आओ, बाकी घर के सारे अप्लायंस में उसको जोड़ते थे। इसलिए जोड़ते थे कि मान लो ऐसे ऑब्जेक्ट होंगे, अभी चलो उसका यूज़ की हम बात करेंगे कि ठीक। तो यहाँ से लाइव वायर आया। तो three types of wire are involve in the domestic electrical circuits, they are earth wire, live wire, neutral wire. अब लाइव वायर वो वायर है जो करंट को कैरी करता है, जो फेज लेके आता है, करंट को लेके आता है। बाकी neutral wire reversing the current के लिए काम आता है, करंट को ऑब्जेक्ट से रिवर्स कराने के लिए। अब मान लेते हैं यहाँ पर हमारा लाइव वायर आया, हमने भाई हम अपने खंबे से पोल से दो वायर लेके आए, एक लाइव और एक न्यूट्रल। हम सबसे पहले जो लगाते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी का फ्यूज़ बोर्ड लगाते हैं। अब फ्यूज़ बोर्ड की टेंडेंसी क्या है, फ्यूज़ की अभी हम टेंडेंसी आगे पढ़ेंगे या फिर यहीं देख लेते हैं। फ्यूज़ जो हमारा होता है, जो फ्यूज़, ये हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट पर बेस्ड होता है, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के ऊपर बेस्ड होता है। इसका क्या मतलब भाई कि ऐसा वायर हम यूज़ करेंगे तो वो थिन भी हो, ठीक, मतलब रेजिस्टेंस क्या उसका ज़्यादा हो, ठीक। It means थोड़ा सा अगर इसमें करंट ज़्यादा हो, इसमें थोड़ा सा अगर करंट की वैल्यू ज़्यादा मिले, इनका काम क्या है कि थोड़ा सा भी करंट की अगर वैल्यू इन वायर के थ्रू ज़्यादा होगी, फ्यूज़ का एक बहुत पतला सा वायर लगा और रेजिस्टेंस ज़्यादा हो, करंट उसमें अगर ज़्यादा हुई वैल्यू, करंट की वैल्यू जैसे ही ज़्यादा हो, वो तुरंत अपने आप को क्या कर दे, मेल्ट कर दे, क्योंकि करंट ज़्यादा होने ये एक खतरा का सिंबल है। भाई करंट ज़्यादा हो, पूरे वायर में हीट प्रोड्यूस हो जाए, वायर में बहुत सारे प्लास्टिक मटेरियल्स लगे होते हैं, हीट होने की वजह से वो फायर लग जाए और एक्सीडेंटल फायर्स भी हो सकते हैं। तो उस केस को प्रिवेंट करने के लिए हम यहाँ पर एक फ्यूज़ बॉक्स लगाते हैं जिसमें लाइव वायर बेसिकली दो टर्मिनल होगा इस फ्यूज़ के अंदर, एक ऐसा एक ऐसा, उन दोनों के बीच में हम एक फ्यूज़ वायर का यूज़ करेंगे जिसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, जो बेस्ड होगा किसके ऊपर, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के ऊपर। कि मान लो इन केस ये हमारा लाइव वायर और न्यूट्रल वायर कहीं एक दूसरे से टच करते हैं, जब ये टच करेंगे तो इन दोनों के बीच में करंट एक्सेस में हो जाएगा। इसमें कोई करंट था ही नहीं, इसमें था करंट, इसमें था करंट, ठीक, इसमें था करंट, तो ये रेजिस्टेंस इनफाइनाइट रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करने लगता है। जब ये दोनों टच हो जाएंगे तो करंट की जो वैल्यू दोनों में एक्सेस हो जाएगी, दोनों में बढ़ जाएगी। अब जैसे ही बढ़ेगी तो इसमें करंट की वैल्यू जैसे ही बढ़ी, ये हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के ऊपर बेस्ड था, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के ऊपर करंट की वैल्यू ज़्यादा हुई, तुरंत ये क्या कर जाएगा, मेल्ट कर जाएगा, खत्म हो जाएगा। अब मेल्ट कर जाएगा तो आगे की पूरी हमारी जो कनेक्शन, घर की जो पूरी की पूरी वायरिंग है वो सेफ हो जाएगी। ये बोर्ड यहाँ से वायर आया था पोल से जाके डायरेक्ट पहले किस में गया, इलेक्ट्रिक फ्यूज़ में। अगर यहीं से सर्किट ब्रेक होगी तो आगे करंट जाएगा नहीं, मतलब ये पूरा का पूरा चीज़ हमारा ठीक। अब इसके बाद घर में क्या लगता है, तो इलेक्ट्रिक मीटर भाई नहीं लगेगा तो सरकार को बिजली के बिल कैसे दोगे, है ना, सरकार को बिजली के बिल भी तो देना है। ये बिजली के बिल के लिए इलेक्ट्रिक वायर मीटर लगता है। अब इसके बाद आगे क्या है, distribution box containing main switch, यहाँ पर main switch and fuses for each circuit. अब इसके बाद हमारा जो लगता है डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स, जहाँ से हम हर घर के अंदर क्या लेके जाते हैं, तो करंट को लेके जाते हैं। और जो हमारा अगर लाइव वायर और न्यूट्रल वायर की हम बात करें तो दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो 220, कितने वोल्ट का होता है, 220 वोल्ट का दोनों के बीच का पोटेंशियल, ठीक, मेंटेन करना। और जब हम ये चीज़ देखेंगे कि दोनों टच कर जाएंगे तो ये पोटेंशियल डिफरेंस नहीं रहेगा, potential difference will become zero, और उस केस में हमारा जो रेजिस्टेंस वो इनफाइनाइट की तरह बिहेव करने लगेगा, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स, पहले फ्यूज़, फिर इलेक्ट्रिक मीटर, फिर घर में एक डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स लाए, जहाँ से हो सकता है कि हम कई सारे पैरेलल कम्बिनेशन हम जोड़ें, हो सकता है कि बहुत सारे हम सीरीज कम्बिनेशन जोड़ें। लेकिन हम अगर किसी भी एक पर्टिकुलर एक स्विच से, अगर हमें किसी भी एक स्विच से एक ही ऑब्जेक्ट चलाना है तो नो डाउट कम्बिनेशन क्या होगा, पैरेलल होगा। अगर एक स्विच से मल्टीपल ऑब्जेक्ट चलाने हैं, मल्टीपल, तब हम उसको सीरीज कम्बिनेशन में जोड़ते हैं। तो वो डिपेंड करता है कैसा जोड़ना, तो यहाँ से हम जोड़ते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास दो, एक टर्मिनल जा रहा है, एक लाइव वायर का जा रहा है, एक न्यूट्रल वायर का जा रहा है। ये जाके मान लो ये कोई इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है, तो एक पॉइंट पर ये जुड़ेगा, एक पॉइंट पर ये जुड़ेगा। और अगर घर में आपने अपने बोर्ड देखा होगा तो बोर्ड में ऐसा कुछ सर्किट मिल गया, ऐसा कुछ सर्किट मिलता है, तो एक पिन, एक यहाँ पिन रहेगा, एक यहाँ पिन। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो ये वाला लाइव वायर वाला पॉइंट होता है, ये वाला न्यूट्रल वायर वाला पॉइंट, एक जो आपके पास बच रहा ना ये अर्थ का वायर होता है, अर्थ का वायर होता है। कौन सा वायर होता है, अर्थ का वायर होता है। या फिर अगर घर में आप अपने प्लग्स देखोगे, वैसे तो मैं अगर निकाल दूं डिजिटल बोर्ड का प्लग तो ये बंद हो जाएगा, दिखेगा लेकिन, ठीक। तो ये बेसिकली तीन तरीके के वायर होंगे। अब अर्थ वायर का काम क्या है उसको समझते हैं। मान लेते हैं कि ऐसे कोई भी अपना इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस हम चला रहे हैं जो मेटेलिक बॉडी कंटेन करता है, मेटेलिक बॉडी कंटेन करता है। जैसे मान लो इलेक्ट्रिक आयरन, उसके ऊपर मेटेलिक बॉडी है, मान लो अंदर कुछ भी होता है, कोई भी सर्कमस्टांसेस ऐसे आते हैं कि जो करंट वाला वायर है वो जाके उस बॉडी पर, उस मेटेलिक ऑब्जेक्ट की बॉडी से टच कर जाता है। अब मेटेलिक बॉडी के ऑब्जेक्ट से टच किया, आप जा रहे हैं भाई आयरन को प्रेस करने, आप जा रहे हो, आपने उस ऑब्जेक्ट की सरफेस को टच किया और आप अर्थ से कनेक्टेड थे, दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस हुआ, क्योंकि करंट को फ्लो करने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए। आपके बॉडी टच हुई उस आयरन की बॉडी से और दूसरे एंड पर आपकी बॉडी कनेक्टेड थी अर्थ से, दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होगा, आपको बिजली का झटका लग सकता है। लेकिन अगर हम ऐसा कर लें कि भाई आप तो पूरी तरीके से प्योर कंडक्टर हैं नहीं, लेकिन आप हो प्योर कंडक्टर नहीं हो, तो हम ऐसा करें कि जो मान लो मेटेलिक बॉडी के ऑब्जेक्ट पर मान लो ऐसा कुछ मान लो ये अपना इलेक्ट्रिक आयरन था, इस आयरन की जो ये बॉडी है उस पर करंट आ रहा है अभी, मतलब जो हमारा लाइव वायर था, ये लाइव वायर जाके इस बॉडी से कनेक्टेड हो गया, ये क्या है, लाइव वायर, किसी तरीके से टच हो गया। तो हम एक काम करते हैं ना, हम इस मेटेलिक बॉडी से ही एक वायर ले जाके अर्थ के अंदर क्या करें, अर्थ के अंदर गाड़ दें, क्योंकि अर्थ भी एक बहुत बड़े लार्ज सोर्स है चार्ज का, लार्ज सोर्स। मतलब जो ये करंट लाइव वायर, जो ये लाइव वायर हमारा करंट किसको दे रहा है, मेटेलिक ऑब्जेक्ट की बॉडी पर दे रहा है, वो पूरा का पूरा बॉडी ये यहाँ से वायर कनेक्ट करके अर्थ के अंदर गाड़ दो, तो ये करंट जो बॉडी के ऊपर उतर रहा था, ये जो करंट इस बॉडी के ऊपर था, ये इस बॉडी के ऊपर था, इस बॉडी के ऊपर था, इस बॉडी के ऊपर था, वो तुरंत ये वाला रास्ता पकड़े और अर्थ के अंदर चली जाए। मतलब मैं अगर टच करूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट ना मिले, मैं एज ए ह्यूमन अगर इसको टच करता हूँ तो मुझे यहाँ वाला जो पाथ है वो ना मिले इसको चलने के लिए, जो करंट को पाथ मिले वो अलग से मिल जाए, भाई डायरेक्ट पाथ दे दिया जाए कंडक्टिंग, क्योंकि ये जो वायर आप लगाओगे ये क्या होगा, कंडक्टर होगा, भाई कंडक्टर पर ही करंट आसानी से चलेगा ना, तो आप प्योर कंडक्टर हो नहीं। तो हम जो लाइव वायर या फिर कोई भी वायर, करंट कैरिंग वायर अगर हमारी मेटेलिक बॉडी से टच होता है वो हमारे लिए खतरनाक, भाई करंट झटका लग सकता है। हम क्या करेंगे, उस मेटेलिक बॉडी से बस एक वायर कनेक्ट करिए और उसको ले आके अर्थ कनेक्ट कर दिए, तो जो भी उस मेटेलिक बॉडी पर जो इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज उसकी बॉडी पर जो भी करंट आ रहा हो वो उस वायर के थ्रू अर्थ के अंदर चला जाए। बस यही काम है किसका, अर्थ वायर का, और ये कोई करंट कैरी करता नहीं, ठीक। मतलब ये वाला जो पॉइंट है ये सिर्फ इसलिए लगाया जाता है ताकि जो करंट अगर किसी मेटेलिक बॉडी पर आए तो वो उसके थ्रू अर्थ के अंदर चले, ठीक। Earth is green in colour. Earth wire is connected to the metal plates placed in the earth near the house for the safety purpose. It provides safety for all appliances, all the devices connected at home which have metallic body, जिनके पास मेटेलिक बॉडी होगा। This is done to prevent shock when leakage of charge happens in the metallic body, ठीक है, लीकेज ऑफ चार्ज हो या कनेक्ट हो जाए एनी how, ठीक। अब इलेक्ट्रिकल फ्यूज का हमने अभी जस्ट कुछ देर पहले ही इस चीज़ की बात हमने करी है कि fuse is a protective device in electric circuit in times of overloading. जब ओवरलोडिंग का केस हो रहा, overloading caused when neutral wire, जब न्यूट्रल वायर और लाइव वायर दूसरे के कांटेक्ट में आ जाते हैं, टच कर जाते हैं। मान लो ये लाइव वायर है, ये न्यूट्रल वायर है, अब एनी how ये दोनों एक दूसरे से टच करें, वो ओवरलोडिंग का केस, उसमें एक्सेस करंट फ्लो, इस केस में क्या होगा, बहुत सर्किट में बहुत एक्सेस करंट हो जाएगा, एक्सेस करंट हो जाएगा, और एक्सेस करंट होने की वजह से फ्यूज हमारा क्या कर जाता है, मेल्ट कर जाता है। बस इस पर बेस्ड है पूरा, ठीक। ड्यू टू डैमेज इंसुलेशन, जो भी वायर का इंसुलेशन था उसकी वजह से हो सकता है ये मेल्ट करके किसी भी तरीके से एक दूसरे से टच कर गया या फिर कहीं मुड़ गया, कहीं कट गया, anyhow. In times of overloading the current in the circuit increases, बहुत इंक्रीज कर जाता है। शॉर्ट सर्किट इसे ही बोलते हैं, जब करंट में sudden increment Increment in current, increment in current, इसे ही हम बोलते हैं शॉर्ट सर्किट। इसे क्या बोलते हैं? शॉर्ट सर्किट। ठीक, जब बहुत तेजी से बहुत हो जाए, ठीक, short circuit become hazard. Joule's heating resistive और ओमिक रेजिस्टेंस, ठीक है, ये तो चलो जूल्स लॉ पर बेस्ड है। In fuse devices melts the circuit and breaks the flow of current in the electrical. और ये फ्यूज इस तरीके से देखते हैं, आप बीच में देख सकते हो यहाँ पर कुछ पतले पतले से ये वायर यहाँ कनेक्टेड होते हैं। यहाँ पर देखो एक पतला सा वायर, बस इसी वायर के थ्रू पूरे घर की आपका काम चल रहा होता है, इसी वायर के थ्रू पूरे घर का काम चल रहा होता है, हाईली रजिस्टिव, ठीक, पूरे घर का काम चल रहा है। ये काम बस इनका है कि भाई जब करंट ज़्यादा होगा इनके थ्रू ये मेल्ट कर जाएंगे, मेल्ट कर जाएंगे तो घर की जो वायरिंग है वो सेफ रह जाएगी, घर की जो वायरिंग है वो क्या रह जाएगी, सेफ रह जाएगी। ठीक, बस यहाँ तक चीज़ें थी। अब कुछ क्वेश्चंस को कर लेते हैं, ठीक है, फटाफट से कुछ क्वेश्चंस सॉल्व कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, खत्म करते हैं। In the domestic electric circuit the wiring of with 15 ampere current rating is for the electrical devices which have domestic wiring 15 ampere circuit rating is. Basically हम अगर देखें तो हम घर में देखते हो ना कि बोला जाता है कि जो अपना प्लग यूज़ करिए वो 16 एम्पियर का यूज़ या उससे भी कम का यूज़ करिए, 16 एम्पियर, लेकिन वो होता है एक्चुअली 15 एम्पियर का ही। तो हम जो यूज़ करते हैं higher power rating such as geyser, lower power, अगर जब हम 16 एम्पियर का यूज़ कर रहे होते हैं तो हाइयर पावर के लिए, किसके लिए यूज़ कर रहे होते हैं, हाइयर पावर। हम बोलते हैं 16 एम्पियर 16 एम्पियर, लेकिन एक्चुअली वो होता कितना है तो 15 एम्पियर का। मतलब कोई भी एक आप मान लो ऐसा कुछ प्लग आपने घर में देखा होगा, यहाँ पर होगा, एक यहाँ होगा, यहाँ होगा। जनरली दो तरीके के हम देखते हैं, एक यहाँ तरीके से, फिर एक यहाँ इस तरीके। तो ये कम एम्पियर का होता है, I think 8 ampere का, जबकि ये कितना है 16 एम्पियर का, ये 2-3 एम्पियर का भी आ सकता है। तो ये सिर्फ किसके लिए होता है, जो हाई पावर वाली ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे गीजर हो गया, इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, इनके लिए यूज़ करते हैं। इसमें करंट क्या है, इनकी कैपेसिटी, करंट कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, तो high power such as geyser वगैरह के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, हाई पावर के लिए। अब अगला सवाल, the strength of magnetic field produced at the center of the current carrying circular coil increases on the increasing the number of turns in। ठीक है, नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो बढ़ेगा क्या, बिल्कुल बढ़ेगा नंबर ऑफ टर्न्स। देखो जो मैग्नेटिक फील्ड था वो तीन बातों पर डिपेंड कर रहा था, नंबर ऑफ टर्न्स पे, करंट पे, ठीक, और length, number of turns per unit length पे बेसिकली, तो बिल्कुल डिपेंड कर रहा है। The current carrying in each turn has same direction and magnetic field due to it then adds up, बिल्कुल ये भी सही है। और इसी का करंट एकदम रीजन ये है कि भाई जितना टर्न्स बढ़ाओगे तो उसमें एक टर्न में मान लो 10 मैग्नेटिक फील्ड, दो में 20 होगा, तीन में 30 होगा, तो ये तीनों की डायरेक्शन सेम होगी, वेक्टर क्वांटिटी है तो डायरेक्शन है सेम और वेक्टर क्वांटिटी तो सब जुड़ जाएंगे सेम डायरेक्शन, ठीक है, तो ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहाँ तक तो भाई बात हो गई कुछ बेसिक बेसिक सवालों की, और इसके लिए अब थोड़ा सा मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप सिर्फ एक बार एनसीईआरटी को उठाइएगा, पूरी की पूरी एनसीईआरटी को अच्छे तरीके से एक बार रीडिंग मार लीजिएगा। एक बार बस आपने क्या करनी है, रीडिंग कर लेनी है, और रीडिंग के बाद जितनी भी उसकी एक्सरसाइज, बस उसको सॉल्व करो। मैं हर बार ये बोलता हूँ और ये चीज़ फिर आप पछताओगे अगर अभी नहीं कर रहे हो तो। जब भी आपका पेपर वगैरह हो जाएगा ना तब समझ में आएगा कि कितना इंपॉर्टेंट था और मैं नहीं करके गया। ठीक, बहुत छोटी चीज़ है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, क्योंकि यहीं से सवाल उठता है, यहीं से बनता है और हर बार की यही कहानी यहीं से आएगा। तो आपको बस उतना करते चलना जितना मैं बोलते हुए चल रहा हूँ कि जो होगा अच्छा ही होगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले सेशन में। बाय बाय, जय हिंद।